Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? शुरुआत करें आज के session को। आप जानते हैं स्टूडेंट्स, आज unacademy इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप unacademy को सब्सक्राइब करते हो तो आपको मेरे साथ साथ इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। आज हमारी Geography मैपिंग, जिसमें हम इंडिया मैपिंग करने वाले हैं, ओके, और हमारा टॉपिक होने वाला है रिवर, रिवर सिस्टम आज हम पढ़ने वाले हैं, ड्रेनेज सिस्टम। मेरा नाम है Naveen Tanwar, six year of teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, Geography से मास्टर्स किया है और Geography से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। ये देखिए, अगर आप लोग मेरी क्लासेस के पीडीएफ चाहते हैं, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन चाहते हैं, और अगर एडमिशन से पहले आपको सब्सक्रिप्शन से पहले कोई बात करनी है, कोई डाउट है, तो आप मुझे इधर मैसेज कर सकते हैं। ये टेलीग्राम का चैनल है unacademy अंडरस्कोर Naveen Tanwar, यहां रखना unacademy अंडरस्कोर Naveen Tanwar, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। और ये शानदार लाजवाब बेमिसाल ऑफर चल रहा है, 18 मंथ्स का कॉम्बो। ये देखो बेटा, सबसे पहले कॉम्बो पे 22% का डिस्काउंट है। अब जब ये 22% डिस्काउंट हो जाएगा, उसके बाद अगर आप मेरा कोड लगाते हो तो 10% डिस्काउंट और है, एडुकेटर कोड। अब आप बोलोगे कि सर एडुकेटर कोड आपका क्या है, तो ये देखिए मेरा एडुकेटर कोड है N A V E E N, Naveen one, ये मेरा एडुकेटर कोड है। आप इसको लगाइए तो 18 मंथ्स का जो प्लस है, देखो सामान्यतः उसका जो प्राइस है इक्यानवे हजार आठ सौ है, 22% डिस्काउंट होके सत्तर हजार नौ सौ नब्बे हो गया। और जैसे ही आप मेरा रेफरल कोड लगाओगे तो वो घटकर हो जाएगा तिरसठ हजार आठ सौ अट्ठानवे, यानी कुल मिला के आपको मेरे कोड के साथ सारा डिस्काउंट होगा सत्ताईस हजार नौ सौ दो रुपए का डिस्काउंट आपको मिलने वाला है। सेम आइकॉनिक जो बच्चा चाहते हैं आइकॉनिक का ले, वो एक लाख तेरह हजार वाला मात्र छिहत्तर हजार एक सौ छिहत्तर रुपए का पड़ेगा मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 के साथ। और जो बच्चा 2022, 23, 24 के लिए सीरियस है बेटा, मैं आपको यही कहूंगा, अगर आप प्लान कर रहे हो तो अभी बहुत सही समय है 2023 वालों के लिए। अगर आप ये सोच रहे हो नहीं अभी 2022 का पीटी हो जाने दो फिर हम 23 की सोचेंगे, तो शायद अभी आप UPSC और उस एग्जाम, उसके पैटर्न, उसके सिलेबस, उसकी डिमांड को शायद आप नहीं समझ पा रहे। तो यकीन मानिए आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत प्रैक्टिस करनी है, सिलेबस जल्द से जल्द कंप्लीट करना होगा, फिर प्रैक्टिस करेंगे तब जाके <clears throat> उस लड़ाई के लिए तैयार होंगे हम।
कल सुबह 11 बजे unacademy कॉम्बैट होगा। आ, आप मेरे रेफरल कोड के साथ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। टॉप थ्री बच्चों को 100% scholarship है। रैंक फोर से टेन तक 75%, फिर 50% और 25% scholarship है। 500 रैंक तक के बच्चों को मिलेगा। जल्द ही ऑप्शनल चैनल लॉन्च होने वाला है, हिंदी बाइलिंगुअल। ये देखो जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जो बच्चा लेगा उसको क्या बेनिफिट है। देखो इस तैयारी में आपको एक कोच चाहिए हर वक्त, एक कोच चाहिए, एक मेंटर चाहिए। तो आइकॉनिक जो सब्सक्रिप्शन लेगा उस बच्चे को एक मेंटर, एक कोच मिलेगा। दूसरी बात, आपको मेंस का क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस यहां पे कराया जाएगा, आपके स्टडी प्लान्स बनाए जाएंगे और open house with educators. Open house का मतलब आप जानते हो कि वो सीधे अपने एडुकेटर से अपने डाउट पूछ सकते हैं, अपनी बात कर सकते हैं, सिर्फ पढ़ाई से नहीं, पढ़ाई से अलग बातें भी कर सकते हैं। अगर आपको डिमोटिवेशन हो रहा है, स्ट्रेस आ रहा है, टारगेट्स अचीव नहीं हो पा रहे, तो आपका educator he is the best person अभी आपकी लाइफ में जो आपको सबसे अच्छे से गाइड कर सकता है। ये सारे फीचर्स आपके आइकॉनिक के अंदर ही है। तो उसके साथ ही लोन की फैसिलिटी उन बच्चों के लिए जो वन टाइम पे नहीं कर सकते लेकिन हर महीने चुका सकते हैं, उसके लिए क्या करना है, या आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में लोन फॉर्म मिलेगा, उस लोन फॉर्म को मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 से भर के भेज देना और आपको लोन टीम का फोन आ जाएगा, बोल देना कि NAVEEN1 कोड ही लगाना है। और इस इस लोन में कोई इंटरेस्ट नहीं, दो घंटे में अप्रूव, मिनिमम पेपर वर्क है और फ्लेक्सिबल टेन्योर है, आराम से चुका देना आप इसको। और उसके साथ ही जो बच्चा सिर्फ और सिर्फ जनरल स्टडीज का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है, एक साल, दो साल, तीन साल कोई भी ले, एक साल 2022 वाले, दो साल दो, 2023 वाले, तीन साल ले तीन 2024 वाले, सेम आइकॉनिक में भी आप सेम कर सकते हैं, एक साल, दो साल, तीन साल, बस ध्यान रखना कोड लगाना है आपको NAVEEN1। यहीं से आपको असली रास्ता मिलने वाला है इसी कोड के जरिए। ज्योग्राफी अगर आपका ऑप्शनल है, हिंदी माध्यम है, तो unacademy प्लस पर मॉर्निंग नाइन ए एम मेरा ज्योग्राफी ऑप्शनल का हिंदी मीडियम में है ना, मॉर्निंग नाइन एम बैच चलता है, आप आके सीधा उसको ज्वाइन कर सकते हो। एक साल, दो साल, तीन साल कोई भी करे, बस कोड याद रखना। और इस कोड को आप unacademy के किसी भी कोर्स में, यूपी वाले कोर्स में, एसएससी, बैंकिंग, जितने भी आपके घर में कोई मेडिकल, इंजीनियरिंग, सब जगह आपको डिस्काउंट देगा बेटा ये कोड। तो शुरुआत करते हैं मैपिंग मैराथन। सबसे पहले आप लोगों के हालचाल, क्या हालचाल है आप सभी लोगों के, जल्दी से बताइए। <clears throat> Good morning, good morning, audible, ठीक है। अरे कहां रह गए आप सभी लोग? पहले तो बोल रहे थे सर मैराथन कराओ, मैराथन कराओ। आ, आप सभी लोगों को भी हैप्पी बसंत पंचमी। आपके जीवन में बहुत सारा ज्ञान आए और, और उस ज्ञान का जरिया मैं आपके जीवन में बनूं, खूब उजाला हो आपके जीवन में। और 2022 वाले बच्चे जो पीटी देंगे, मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं कि अगले साल की सर्दी, क्योंकि इस साल तो अभी एग्जामिनेशन का पूरा साइकिल पूरे होने में लग जाएगा, तो मेरी आप सभी को शुभकामनाएं हैं कि 2023 की जो सर्दियां हैं आपकी लबासना की वादियों में बने, है ना। <clears throat> ओके, जल्दी से लेके आइए सबको, जल्दी जल्दी लेके आ जाइए, जल्दी लेके आओ। अभी कम से कम यार, कम से कम 200 बच्चा शुरू लेके आओ पहले, है ना। 200 बच्चा लेके आओ, इतना अच्छी क्लास लेके आ रहा हूं। आज की क्लास से एक क्वेश्चन आने वाला है, फटाफट पहले बच्चों को लेके आओ, 200 बच्चे लेके आओ पहले। अभी 140 हुआ है, बढ़ाओ इसको पहले जल्दी से, फटाफट 200 बच्चे लेके आओ, फिर शुरू करते हैं। आज देखते हैं आप मेरी इस, इस मांग को पूरा कर सकते हो क्या। 200 बच्चे लेके आओ एक बार जल्दी से, देखते हैं कितना दम है आप लोगों के। फटाफट 200 कर दो बस एक बार। अभी 160 हुए, 160 हुए, फटाफट 200 करो इनको, फिर session शुरू करते हैं। फटाफट फटाफट 200, 200 होने चाहिए। मैं आपकी भी तो ताकत देखूं, मेरी, मेरी मांग है ना, आप लोगों की डिमांड है मैं आपको लबासना पहुंचाऊं। अभी मेरी आपसे डिमांड है कि अभी 200 लेके आओ। चलो, तो मैराथन session 2 होने वाला है आज हमारा ये। अब इसमें हम आज भारत की नदियों को देखने वाले हैं बेटा। भारत की नदियां, बहुत ही शानदार और लाजवाब session होने वाला है। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, आज जब ये 3 घंटे की क्लास जब हमारी ये आज ओवर होगी, आपको भारत की सारी नदियां याद हो चुकी होगी, सारी की सारी नदियां आपकी उंगलियों पे, समझे? ठीक है। तो इंडियन ड्रेनेज सिस्टम है, मैं अभी भी इंतजार कर रहा हूं आप कितने लोग आ रहे हैं, देखते हैं कितने हुए हैं अभी।
एक बच्चा कह रहा है सर ओहो एक बार लबासना जाने की इच्छा है। एक बार नहीं बेटा, खूब आराम से रहना दो तीन महीने वहां पे, ठीक है। एक बार से क्या होगा, एक बार से दिल नहीं भरेगा आपका, एक बार से दिल नहीं भरेगा। वहां जब तक रुकोगे नहीं, रहोगे नहीं, चाय पानी नाश्ता खाना पीना सुबह दोपहर शाम का वहां नहीं होगा, मौज मस्ती नहीं करोगे तब तक तो क्या ही मजा। चलो शुरुआत करते हैं अभी, ठीक है। अब करते हैं session की शुरुआत, अभी आ जाएंगे। इंडियन ड्रेनेज सिस्टम, देखो भारत का जो ड्रेनेज सिस्टम है इसको हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला हिमालयी नदियां, हिमालयी नदियां, ओके, जिनमें ज्यादातर नदियों का स्रोत है बहुत सारे ग्लेशियर्स। सेकंड है हमारी प्रायद्वीपीय नदियां, प्रायद्वीपीय नदियां है और जिनका जो स्रोत है प्रमुख रूप से वर्षा है। तो हिमालयी नदियों में हमारा जो तंत्र है इसको हम तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे। पहला हम करेंगे सिंधु नदी तंत्र, सिंधु इंडस रिवर। सेकंड हम करेंगे इंडस के बाद ब्रह्मपुत्र, और उसके बाद तीसरा हम करेंगे गंगा और उसकी सहायक नदियां, सिंधु उसकी सहायक नदियां, ब्रह्मपुत्र उसकी सहायक नदियां। इधर <clears throat> प्रायद्वीप में हम क्या करने वाले हैं, गोदावरी और उसकी सहायक नदियां, कृष्णा, कावेरी, महानदी, ओके। उसके साथ हम कुछ और नदियों का भी स्टडी करने वाले हैं। कुछ और नदियां, जैसे हमारी बहुत सारी नदियां ऐसी है इंडिपेंडेंट है जो केवल वेस्ट फ्लोइंग है, वेस्ट फ्लोइंग। इसी में हमें नर्मदा और माही तापी भी करनी है, नर्मदा तापी, ओके। कुछ इंडिपेंडेंट ऐसी रिवर्स होगी जो आपकी इंडिपेंडेंट है, जो पश्चिम की ओर बहती है, और बहुत सारी ऐसी इंडिपेंडेंट रिवर है जो सिर्फ पूर्व की पूर्व की ओर बहती है। मतलब इंडिपेंडेंट का मतलब किसी नदी का हिस्सा नहीं है, ना तो गंगा का, गोदावरी का, कृष्णा का, कावेरी का, किसी का हिस्सा नहीं है, इंडिपेंडेंट है। ओरिजिन हुई जाके गिर गई, या तो इधर जाएगी बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी, या वो इधर आएगी अरब सागर।
ठीक है, तो ये आज का हमारा पूरा session इन्हीं सब पे चलने वाला है। और आज के session के बाद मैं उम्मीद करूंगा कि आपके मैपिंग में जितने भी क्वेश्चंस रिवर्स पे आए हैं या UPSC ने पूछे हैं, वो आज के बाद आपके सारे क्वेश्चंस होने लगेंगे। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं सिंधु नदी तंत्र, है ना, सिंधु अपवाह तंत्र की। सिंधु अपवाह तंत्र, चलो ये रहा आपका सिंधु अपवाह तंत्र। सिंधु, तो पहली बात इसका जो ओरिजिन है, इसका ओरिजिन होता है आपका तिब्बत में। तो तीन देशों में आप इस नदी को मान सकते हो, चाइना, अगर आप तिब्बत, ठीक है, उसके बाद इंडिया और उसके बाद पाकिस्तान। तीन, तीन देशों से होकर यह नदी चल रही है। उसके बाद सॉरी, इसका ओरिजिन होता है यहां, ये देखिए, ये यहां से इसका ओरिजिन है, मानसरोवर लेक के निकट इसका ओरिजिन है। याद रखना, अभी बात कर रहा हूं मैं आपसे सिंधु की, इंडस की बात कर रहा हूं, इंडस का ओरिजिन देखना, इंडस। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे आपको यह बताना चाहता हूं UPSC क्वेश्चन किस तरह के पूछेगा, यह जानना जरूरी है। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले जानेंगे UPSC का क्वेश्चन पूछने का पैटर्न क्या है। <clears throat> उस पे पहला क्वेश्चन या तो ओरिजिन पे पूछ सकता है, ओरिजिन क्या है, उद्गम क्या है, कहां से उद्गम होता है नदियों का, पहला। दूसरा आ, वो उसका पूछेगा सहायक नदी, सहायक नदी, सहायक नदी में फिर वो पूछेगा कि बाएं हाथ की लेफ्ट हैंड साइड, ओके, या right hand side, right hand side, okay. तीसरा वो उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, ओके, या दक्षिण से उत्तर का क्रम पूछ सकता है, दक्षिण से उत्तर। अभी जो नया पैटर्न आया है, किसी भी नदी से जुड़ी हुई कोई परियोजना, ओके, नदी और नदी से जुड़ी हुई कोई परियोजना है वो पूछ सकता है जो समाचारों में चर्चा में है, या कोई नदी है, अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो, आर्ट एंड कल्चर पढ़ रहे हो, अगर किसी नदी के किनारे कोई आपका सांस्कृतिक स्थल है, कोई धार्मिक स्थल है, वो आपने तैयार रखना है। तो उसके बाद है यहां पे नदी के जुड़ा हुआ कोई सांस्कृतिक या धार्मिक स्थल।
इतने तरीकों से आपको नदी को देखना है, ध्यान रखना। जब जब मैं जौन जौन सी नदियां पढ़ाऊंगा आपको ये सारी चीजें ध्यान रखना है कि इसकी सहायक नदियां, ओरिजिन क्या है, उत्तर दक्षिण, परियो, उस पर जुड़ी हुई परियोजना, उससे जुड़ा हुआ कोई सांस्कृतिक या धार्मिक स्थल कोई है या नहीं। Are you getting? ये लिख लेना बेटा, शुरुआत में ही लिख लेना, ताकि आप जब भी इस चैप्टर का रिवीजन करें आपको याद रहे कि सर ने बताया था इस पांच तरह के क्वेश्चन पूछ रहा है UPSC. ओके ठीक है, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, अभी बात करते हैं सिंधु की। सिंधु की बात करते हैं। ये जो आपको मेन रेड नजर आ रही है बेटा, ये ब्लू ब्लू नजर आ रहा है ना, ये बीच में, ये पूरी जो बीच वाली है, ये पूरी की पूरी जो बीच वाली है, ये वाली, ये वाली जो है आपको जो ये नजर आ रही है, ये सिंधु नदी है। अब आप देखोगे कुछ नदी इसके नॉर्थ में है, कुछ नदी इसके साउथ में है, यानी कि कुछ इसके राइट हैंड साइड है, कुछ लेफ्ट हैंड साइड है। एक चीज और बता देता हूं मैं आपको आगे बढ़ने से पहले, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड कैसे होता है। सपोज करो जहां से ओरिजिन हो रही है, जैसे सिंधु कहां से ओरिजिन हुई, सपोज करो कि ये सिंधु का ओरिजिन पॉइंट है, ओके, यहां से ओरिजिन हुई और यहां पे आके वो अपना मुहाना बना रही है। इधर ओरिजिन, इधर आके उसने अपने मुहाना बनाया। अब आप इधर से इस ओर मुंह करके खड़े हो जाइए, हम भी इधर से इस ओर मुंह करके खड़े हो गए, ठीक है ना। हम ये ओरिजिन पॉइंट है, सामने वो जहां जा रही है वो उसका मुहाना है, या जिधर भी जाके वो फाइनली मर्ज हो रही है। ओके, तो अभी मेरा जो लेफ्ट है, मेरा लेफ्ट क्या है, ये वाला मेरा लेफ्ट है, दिस इज माय लेफ्ट. और मेरा जो राइट है, ये मेरा राइट है। तो मेरा लेफ्ट सिंधु की बाएं हाथ की नदियां और मेरा राइट सिंधु के दाएं हाथ की नदियां। ये पॉइंट समझ में आया या नहीं, जल्दी से बताओ मुझे। Left hand side right hand side की बड़ी दिक्कत होती है भाई, जल्दी से इस पॉइंट को क्लियर कीजिए, जल्दी से ये पॉइंट बताइए मुझे। ओके, क्लियर हो गया ना, आ गया समझ में। अब मुझे एक पॉइंट और पूछना चाहता हूं आप लोगों से, एक एक क्वेश्चन और है मेरा, एक और प्रश्न है, एक और डेमो।
सपोज करो ये नदी का ओरिजिन है, ये ओरिजिन पॉइंट है ए और ये इधर जा रही है बी की ओर। अब ये है पी और ये है क्यू, और मैं कहूं ये कोई रिवर है, इस रिवर का नाम मान लो एक्स वाई जेड करके कोई एक रिवर है। अब इसमें से ये बताइए कि P और Q कौन सा लेफ्ट हैंड साइड है, कौन सा राइट हैंड साइड है। P लेफ्ट है या राइट है और Q लेफ्ट है या राइट है, बताइए। लेफ्ट राइट का चक्कर बताओ मुझे, बताओ इसमें सोच समझ के जवाब देना, ऐसा प्रश्न आएगा। ये आज ही बिल्कुल शुरुआत में ही क्लियर कर देना चाहता हूं मैं आपको। जवाब ऐसे देना कि P का मतलब P लेफ्ट राइट और Q left right. P के सामने लेफ्ट राइट लिखना, Q के सामने लेफ्ट या राइट, जो भी आपका आंसर आ रहा है। जल्दी से जवाब दो। P is right, okay, Q is left, yes. ऐसे ऊपर से नीचे आ रही है, ऊपर से नीचे जा रही है, ये मान के चलो ऊपर से नीचे आ रही है। आप भी ऐसे देखो, आपका राइट नदी का राइट, आपका लेफ्ट नदी का लेफ्ट। ओके, लेफ्ट राइट वाला सिस्टम खत्म हो गया अभी। चलो अभी लेफ्ट राइट वाला आपको समझ में आ गया, बहुत ही बढ़िया, लाजवाब। अब बात करते हैं सिंधु की, है ना। सिंधु इतनी देर से इंतजार कर रही है कि मुझे इतनी देर से दिखा रही है और मेरे बारे में बात करो। तो चलो हम सिंधु के बारे में बात करते हैं। अभी सिंधु जिसको हम बोलते हैं इंडस, ओके, मानसरोवर के नजदीक से निकलती है। मानसरोवर, कैलाश मानसरोवर, ठीक है, झील है जो आपकी, उसके नजदीक से निकली। वहां पे भी किस स्थान से निकली? बोखरचू, बोखरचू, बोखर, बोखरचू के नजदीक से निकलती है। B O K H A R आएगा, H A R, B O K H A R, Bokharchu के नजदीक से निकलती है। अभी इंडिया में कहां से एंट्री मारती है? देखो ये इंडिया में यहां से एंट्री मारी, यहां से इंडिया में एंटर करती है और इस स्थान का नाम है दम चौक। दम चौक के नजदीक से इंडिया में एंटर करती है।
बोखरचू के नजदीक से ग्लेशियर से निकली दम चौक, दम चौक याद रखना, दम चौक से इंडिया में एंटर किया। ओके, लद्दाख से होती हुई गई, फिर जम्मू कश्मीर, फिर उसके बाद पाकिस्तान। याद रखना, अभी तो लद्दाख हो गया ना आपका यूटी, लद्दाख, जम्मू कश्मीर और उसके बाद पाकिस्तान, और अंततः यहां पे है अरब सागर। अरब सागर में आके अपना, अरब सागर में आके अपना मुहाना बनाती है। तो अब आप मुझे यह बता दीजिए, ये है ऊपर पी और इधर है क्यू। अब ये जो पी है ये सिंधु का राइट हैंड साइड है या लेफ्ट हैंड साइड, और जो ये क्यू है सिंधु का राइट हैंड साइड है या लेफ्ट हैंड साइड? पहले तो यही बताओ, जो पी है सिंधु का राइट है या लेफ्ट, और जो ये क्यू है सिंधु का राइट है या लेफ्ट है? पी राइट है, क्यू लेफ्ट है। ओके, वेल डन। अच्छा चलो, तो दिस इज राइट। दाएं हाथ की नदियां ऊपर की ओर होंगी, बाएं हाथ की नदियां नीचे की ओर होंगी। अब आगे सुनो, अब मैं आपको, आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कराकोरम, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार, याद है ना ये सभी आपको? कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार। तो ये जो कराकोरम है और ये लद्दाख है, ये कहता है कि ये ऐसे बह रही है, इनके बीच से होकर चलती है। कौन सी रिवर? सिंधु रिवर। और अभी इसके सहारे मैं आपको कुछ कुछ दिखाना शुरू करता हूं। यहां पे, यहां पे एक सेकंड रुको, चलो ठीक है, यहां कुछ देखिए मेरे साथ। It's fine, okay.
ये देखिए, ये दम चौक से एंटर मारी बेटा, दम चौक, क्या नाम है इसका? दम चौक, दम चौक से। अच्छा ये बताओ, ये ब्लैक कलर ज्यादा ठीक लग रहा है आपको या रेड? एक बार बताना बेटा, मुझे समझ नहीं आ रहा आपको ये ब्लैक कलर ज्यादा अच्छा लग रहा है या रेड से लिख के बताऊं, क्योंकि अभी जितना भी काम करना है मुझे इसी पे ही करना है। ये ब्लैक कलर फाइन है या इसको रेड करूं? फटाफट रेड कर दे इसको। ओके रेड कर लेते हैं, चलो रेड कर लेते हैं। दम चौक से इसने एंटर की। अब इसकी राइट हैंड साइड की रिवर देखो बेटा, एक श्योक रिवर है, ये श्योक रिवर है, Shyok river, Shyok river, okay, ये श्योक रिवर है, श्योक रिवर है ये। और ये श्योक रिवर है, यहां पे ग्लेशियर है, रीमो ग्लेशियर, रीमो ग्लेशियर, उससे निकलती है ये श्योक। याद रखना Rimo, R I M O, Rimo glacier से आ रही है आपकी श्योक। अब इस श्योक की एक सहायक नदी है, यहीं पे देखो इसकी एक सहायक नदी है नुब्रा। नुब्रा आपने नाम सुना होगा, नुब्रा वैली कहां पे है? ये है नुब्रा रिवर, नुब्रा। श्योक की सहायक नदी है नुब्रा। और नुब्रा कहां से निकलती है? एक ग्लेशियर है नुब्रा ग्लेशियर, नुब्रा ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। हां, यहीं पे एक शिगार रिवर भी आएगी, शिगार, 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 शिगार रिवर है। और यहीं पे एक एक हिमनद है, हिस्पर, हिस्पर ग्लेशियर, उससे निकलती है ये आपकी, हिस्पर से निकल के आ रही है, हिस्पर से निकल के आ रही है शिगार, शिगार है ना। फिर ये एक और रिवर आ रही है गिलगित, ये नाम देखो गिलगित, ये नाम है इसका गिलगित, ओके, गिलगित रिवर। और इसी गिलगित की एक सहायक नदी है हुंजा, गिलगित की सहायक नदी है हुंजा, गिलगित है ये मान के चलो। अभी यहां पे क्या दिखाऊं, यहां पे दिखा देता हूं, बस याद रखना इसकी सहायक नदी है Hunza, H U N Z A, Hunza.
शुरुआत करते हैं दमचौक। दमचौक से इंडिया में एंटर किया और राइट साइड और लेफ्ट साइड, बात कर रहे हैं राइट साइड की। श्योक, श्योक की सहायक नदी है नुब्रा। श्योक का ओरिजिन है रीमो ग्लेशियर, नुब्रा का नुब्रा ग्लेशियर। फिर है शिगार हिस्पर ग्लेशियर, फिर है गिलगित जिसकी है हुंजा। आगे चलते हैं, यहां पे देखो आपको एक और इसकी सहायक नदी यहां पे नजर आ रही है, Kunar, K U N A R, Kunar. Okay, यहां पे देखो काबुल, काबुल नदी अफगानिस्तान की जो काबुल रिवर है वो किसमें आके मिलती है? काबुल जो नदी है, काबुल नदी आके मिलती है इंडस में। इस काबुल की सहायक है स्वात नदी, स्वात, स्वात। ओके, और ये है कुनर, कुनर, सुनते जाना अभी। और यहां पे है गुमल, गुमल, और ये है तोची, तोची, गुमल तोची। ये नाम तो बेटा यहां तक तो बड़े कॉमन है, हो सकता है UPSC इस बार इधर वाले नाम पे चला जाए, तो याद रखना स्वा काबुल इंडस की सहायक नदी है। काबुल, काबुल के अंदर आके मिलती है कुनर और स्वात। उसके बाद है तोची, तोची, और ये है गोमल। ओके बेटा, किताबों में नहीं मिलेगा ये आपको, किताब में नहीं मिलेगा, समझो सुनो, अपनी कॉपी के अंदर एक डायग्राम बना लो, कॉपी के अंदर सेम ऐसा डायग्राम बना लो। ओके, और उस पर दिखाना शुरू कर दो कि राइट हैंड साइड पे ये, ये सब कुछ हो रहा है, किसी भी एटलस के अंदर नहीं मिलने वाला ये आपको। ठीक है, देखो इसको मैं थोड़ा साइड में हो जाता हूं, बनाते रहो आप इसको, साथ के साथ बनाते रहो। बेटा काबुल तो आके इसमें मिल रही है, है ना, मिल रही है। काबुल यहां पे इसको ज्वाइन करती है, इंडस को ज्वाइन करती है, अल्टीमेटली इंडस जाके गिर रही है अरब सागर में। ठीक है, वेल डन। जल्दी से हाथ चलाओ अपना, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, बहुत ही बढ़िया। यहां से अब आगे चलते हैं, तो ये राइट हैंड साइड आपको क्लियर हो गया, राइट हैंड साइड। चलो अब इस राइट हैंड साइड को मिटो देते हैं, अभी आगे चलो।
ये लो। अब बात करते हैं लेफ्ट हैंड साइड की। लेफ्ट हैंड साइड पे देखो आपको एक रिवर दिख रही है, जांस्कर रिवर। जांस्कर रिवर इसको ज्वाइन करती है, जास्कर, जांस्कर, जांस्कर, ये रिवर इसको ज्वाइन करती है। ओके, कहां पे ज्वाइन करती है? यहीं पे लेह है। आपने लेह का नाम सुना है ना, लेह, लेह, लेह के नजदीक आके ये इसको ज्वाइन करती है। तो याद रखना लेह की, बेटा ये इंडस है और ये इंडस लेह के, मतलब इंडस के राइट हैंड साइड पे है लेह, याद रखना ये इंडस है, इंडस के राइट हैंड साइड पे है Leh. Left hand right hand याद रखना, जो जो मैं बोल रहा हूं एटलीस्ट उसको याद रखना। वैसे हजार लोकेशन होगी उससे अपने को मतलब नहीं है, UPSC आपको जो पूछ सकता है मैं उसकी बात करता हूं। लेह इंडस के राइट हैंड साइड पे है। यहां पे फिर एक, एक और रिवर आती है, इन्होंने दिखा नहीं रखी, उस रिवर का नाम है सुरु, सुरु, S U R U, Suru. और यहीं पे सुरु के नजदीक है कारगिल। कारगिल याद है ना आपको, सुरु के नजदीक है कारगिल, ठीक है। एक और रिवर है यहां पे Son, Son, S O A N, S O A N, यहां पे लिख देता हूं मैं S O A N, Son river. देखो एक जो गंगा की सहायक नदी है एस ओ एन सोन, वो सोन अलग है, ये यहां पे एस ओ ए एन है, एस ओ ए एन याद रखना, एस ओ ए एन। तो सोन, सुरु, जास्कर। अच्छा अभी चलते हैं फिर बाकी सारी नदियां जो आप आ, पंचनाद जिसको कहते हैं, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज, ये भी सारी अंततः जाके जब इसको पंचनाद हो जाती है, ये सब जब आपस में मिल जाती है पंजनाद, ये पंजनाद भी जाके इंडस में ही मिलता है पाकिस्तान में। कहां पे मिलता है? मिठनकोट को याद, आपको याद होगा मिठनकोट, मिठनकोट में पाकिस्तान में जाके पंजनाद। पंजनाद में कौन सी है हमारी? पंजनाद, पंजनाद के अंदर है हमारी झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलुज, ये पंजनाद के नाम से जानी जा रही है। ओके, और पाकिस्तान में जाके ये इंडस से मिल जाती है। तो इधर क्या है? जास्कर, सुरु, सोन और फिर आपकी पंजनाद। और पंजनाद में क्या है? झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज।
ठीक है, <clears throat> अब एक एक करके बात करते हैं, ठीक है। अच्छा, देखते जाना मेरे साथ साथ, पूरा आपको अभी समझ में आ जाएगा, ये पूरी की पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी पूरी। ये है इंडस, इसको मैं लिखूंगा यहीं पे, इंडस रिवर है आपकी। ये श्योक है, ओके, और श्योक की सहायक नदी है नुब्रा, श्योक और इसकी सहायक नदी है नुब्रा। ये श्योक है, ये नुब्रा है। श्योक निकली है आपकी रिमो ग्लेशियर से, ओके, नुब्रा निकली है नुब्रा ग्लेशियर। यहीं पे आपकी एक शिगार रिवर है, ये निकली है आपकी हिस्पर, हिस्पर ग्लेशियर से। यहां पे आपकी गिलगित है, गिलगित, गिलगित की सहायक नदी है हुंजा, गिलगित उसकी सहायक नदी है हुंजा, ओके। यहां पे आके आप देखो, यहां पे काबुल, ओके, तोची, और यहां पे गोमल, गोमल, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड, ये राइट हैंड साइड की होगी, लेफ्ट हैंड साइड पे चलते हैं। यहां पे आके मिलती है इसके जास्कर, जास्कर, ओके, यहां पे है लेह। कैसे बनाना है आपको मैं आपको वो दिखा रहा हूं। फिर है सुरु, सुरु, सोन, S H O A N. उसके बाद यहीं पे अब चलते हैं पंचनाद की बात करते हैं। अभी बात करते हैं पंजनाद की, पंजनाद की बात करते हैं। यहां पे वेरीनाग, जम्मू कश्मीर में वेरीनाग के पास शेषनाग है, शेषनाग, वेरीनाग, वेरीनाग के पास शेष, यहां पे एक झरने से ओरिजिन हुआ है झेलम का, और ये झेलम यहां पे एक झील है, वूलर झील, वूलर झील, ओके, इस वूलर झील से होती है, फिर ऐसे पैरेलल चलती है और ये एंटर कर जाती है पाकिस्तान में। तो इस नदी का नाम है झेलम, ओके। एक और रिवर है हमारी चिनाब, चेनाब, जास्कर याद है ना, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर रेंज, जास्कर रेंज में बड़ा लाचा दर्रा के पास से दो नदियां है, चंद्र और भागा, जो दोनों मिलके बनाती है चेनाब। एक है चंद्र, एक है भागा, चंद्र भागा, ये दोनों मिलके बन गई चेनाब, चेनाब, ओके। ये चेनाब गई इधर पाकिस्तान में। एक और रिवर है रावी, रोहतांग पास का नाम सुना होगा आपने, रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा पीर पंजाल और धौलाधार के बीच में है। पीर पंजाल और धौलाधार के बीच से आपकी आती है रावी, रावी, रावी नदी है, ये रावी है। किसके बीच में है याद रखना जो मैं बोलता जा रहा हूं, रावी है पीर पंजाल और धौलाधार के बीच, पीर पंजाल धौलाधार, ओके। एक और रिवर है आपका आ, ब्यास, ब्यास रिवर है, ब्यास नदी है एक, ब्यास नदी। बेसिकली ये ब्यास नदी यहीं से एक और रिवर आ रही है हमारी सतलुज रिवर। उस सतलुज रिवर में हरिके के पास इसको ज्वाइन करती है, हरिके के पास ये किसको ज्वाइन कर रही है, ये है सतलुज, ओके। और ये भी इधर फिर पाकिस्तान में चले गए और ये अंततः क्या बनाया इसने, पंजनाद बनाया। ये पांचों रिवर बन गई, यहां पे बना पंजनाद और अल्टीमेटली ये भी जाके किसमें मिल गया, इंडस रिवर के अंदर। तो ये अब आप कहोगे सर ये व्यास और रावी, ये व्यास और रावी दोनों ही, व्यास हो चाहे रावी हो, ये दोनों ही रोहतांग दर्रे के नजदीक से निकलते हैं। रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा।
ये समझ में आया आपको? फटाफट बताओ, इतना समझ में आ गया? जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब चाहिए मुझे। बेटा टेलीग्राम चैनल मैंने बताया है, unacademy underscore Naveen Tanwar, unacademy underscore Naveen Tanwar, ठीक है, ठीक है। फिर आपने एक नाम सुना होगा, आपने नाम सुना होगा, हम बोलते हैं दोआब, दो आब, दो आब नाम सुना होगा आपने, दो आब, दो आब, दो आब का मतलब होता है दो नदियों के बीच का क्षेत्र, दो नदियों के बीच का क्षेत्र दोआब बोला जाता है, बीच का क्षेत्र। और जैसे बोला पंजाब, पांच नदियों के दो, पांच नदियों के बीच का क्षेत्र है पंजाब में। अभी मैं दिखाऊंगा आपको, अभी सुनो, पंजाब सुन, सुना है ना नाम पंजाब। अभी ये जो सारी की सारी नदियां है, ये पंज जो नाद है, यहां पे भी बहुत सारे दोआब आपको देखने को मिल रहे हैं। दोआब कौन कौन से मिल रहे हैं मैं आपको दोआब दिखा देता हूं, सुनो, दोआब दिखाता हूं मैं आपको यहां पे। देखो ये, ये तो वुलर झील है, वुलर झील याद रखना बेटा। ये झेलम है, ये चेनाब है, तो झेलम और चेनाब इन दो, ये दो नदियों के बीच में भी एक क्षेत्र होगा, होगा या नहीं? झेलम चेनाब। और ये ऊपर देखो झेलम और इधर क्या है, ये इंडस है, ये इंडस है। इंडस और झेलम के बीच में भी आपको एक दोआब मिलेगा। उसके बाद देखिए चेनाब और रावी, ये भी तो दो नदियों के बीच का क्षेत्र है, चेनाब और रावी दो नदियों के बीच का क्षेत्र, यहां भी एक दोआब मिलेगा। रावी और ब्यास है, यहां भी दो नदियों के बीच का क्षेत्र है। और ये देखो ब्यास और सतलुज है, ये भी दो नदियों के बीच का क्षेत्र है। कितने सारे दोआब है। इन दोआब को किस नाम से हम जानते हैं? बात करते हैं सबसे पहले इंडस और झेलम के बीच में सिंध सागर, सिंध सागर, ये एक दोआब हो गया। अभी झेलम और चेनाब के बीच में चाज, चाज दोआब। चेनाब और रावी के बीच में रचना, रचना दोआब।
रावी और ब्यास के बीच में है बारी, बी ए आर आई, और ब्यास और सतलुज के बीच में है बिस्त, बी I S T, Bist Doab. जल्दी से जवाब दीजिए मुझे, ये सब समझ में आ रहा है या नहीं? सिंध सागर, चाज, रचना, बारी, बिस्त, जवाब दीजिए। ओके, तो अगर मैं आपसे पूछूं अभी सुनो, तो कितने सारे दोआब हो गए? कितने सारे? आपको रिवर याद हो गई ना, सबसे ऊपर कौन सी है? इंडस, इधर फिर झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज। तो देखो सबसे पहले हमने देखा सिंध, सिंध देखा, उसके बाद हमने देखा चाज, चाज देखा आपने, उसके बाद आपने देखा रच, रचना, उसके बाद आपने देखा बारी, और उसके बाद आपने देखा बिस्त। ये पांच दोआब याद रखना। इसका मतलब सिंध सागर है, सिंध से याद रखना, सिंध का मतलब सिंधु नदी, सिंध का मतलब है सिंधु, और उसके साथ कौन है? झेलम। तो सिंध से याद रखना, सिंध किसके बीच में? सिंधु जरूर होगी, और सिंधु के जस्ट नीचे कौन सी है? झेलम। फिर चाज है, चाज में देखो जे है, चाज में है जे और सी एच में है चिनाब, तो ये हो गया आपका झेलम और चिनाब। कुछ भी नहीं करना, चाज लिखा है ना, सी एच चेनाब और जे का मतलब झेलम। इधर रचना है, रचना में आर है, आर ए, आर ए का मतलब रावी और सी एच का मतलब चेनाब, तो ये है रावी और चेनाब। बारी, बारी में बी है ब्यास और आर है रावी, तो ये किसके बीच में हो गया? ब्यास और रावी के बीच में। और फिर बाद में है बिस्त, बिस्त में क्या है? बी और एस क्या है? सतलज, तो ये ब्यास और सतलज। ये लो, याद रखने का कितना सरल तरीका है। सिंध में सिंधु और झेलम है, सिंध है तो सिंधु होगी, चाज है तो सी एच है चेनाब, जे का मतलब याद रखो झेलम, इधर रचना है आर ए का मतलब रावी और सी एच का मतलब चेनाब, इधर बारी है बी का मतलब ब्यास, आर का मतलब रावी, और इधर बिस्त है बी का मतलब वही ब्यास और एस का मतलब क्या है? सतलुज। याद रहेगा।
कैसा रहा आप बताओ? रटने की जरूरत नहीं पड़ती। मैंने बोला ना, आज जब क्लास का एंड होगा सारी रिवर्स आपकी उंगलियों पे होगी, उंगलियों पे ऐसे बहेगी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही गजब, बहुत ही गजब, लाजवाब। एक क्वेश्चन आएगा बेटा, एक क्वेश्चन आज की क्लास से एक क्वेश्चन है पक्का UPSC का। देखो मेरे कुल मिला के 100-150 session होते हैं पीटी के, है ना। पीटी के जितने भी मैं session लेता हूं, Geography के, एनवायरनमेंट के, मैपिंग के, मेरे 100 session से 25 से 26 क्वेश्चन आते हैं। तो आप ये देख लीजिए, मात्र 100 session, आप 365 दिन पढ़ते हैं साल में और 100 क्वेश्चन आते हैं पीटी में, पढ़ते हैं ना। मैं सिर्फ कितना पढ़ाता हूं, 100 session होते हैं, 60 से 70 दिन, 60 से 70 दिन पढ़ाता हूं पीटी के लिए। अभी जनवरी से शुरू किया और ये मार्च अप्रैल 100 दिन मान लो, 120 दिन मान लो, मैं 1/3 टाइम लेता हूं। याद रखना बेटा, आपको पढ़ाने में UPSC में आपने साल भर में जितना टाइम लगाया ना, उसका 1/3 टाइम लेता हूं मैं आपके जीवन से, और वो भी डेली के सिर्फ 1.5 घंटा इधर यूट्यूब पे, और 25 से 26 क्वेश्चन हमारी क्लास से आएंगे। इस बात को ध्यान रखना। तो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करना कि क्या ज्यादा उपयोगी है। बच्चे बोल रहे सर एक क्वेश्चन के लिए 1 बजे तक क्लास करना पड़ेगा। बेटा आपको पीटी में 50 ही तो क्वेश्चन करने हैं, पीटी में UPSC के 50 क्वेश्चन करने, अभी तो 50 भी नहीं आते और 365 दिन पढ़ते हो आप, आपको पता है। जो बच्चे बोल रहे हैं ना कि एक क्वेश्चन के लिए आज 3 घंटा क्लास करनी पड़ेगी, आप ये सोचो UPSC prelims में 45 से 50 के बीच कट ऑफ जाता है और आप 365 दिन पढ़ते हो, उस हिसाब से तो मेरी क्लास ज्यादा यूजफुल है। थोड़ा लगाओ मैथमेटिक्स, लगाओ रीजनिंग और सोचो इस बात को, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं, तो ये आप डायग्राम बना लेना। तो ये डायग्राम हो गया आपका, यहां से आगे चले, ठीक ठीक ठीक। अभी इनके ऊपर जितने भी प्रोजेक्ट है ना, प्रोजेक्ट नहीं कराऊंगा, जितने भी रिवर प्रोजेक्ट है वो नेक्स्ट session में होंगे। आज सारी रिवर, ताकि आपको रिवर पता रहे, इसका रिवीजन कर लोगे तो नेक्स्ट session में उनके ऊपर परियोजनाएं और वो सारी चीजें कराऊंगा ताकि याद हो जाए। इसी में मैंने सारी परियोजना डाल दी ना बेटा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। यहां पे बस मैं एक महत्वपूर्ण रिवर का नाम बताना चाहूंगा आप लोगों को। एक रिवर है यहां पे किशन गंगा, झेलम की सहायक नदी है झेलम। यहां पे बना देता हूं, कहीं भी, कहां बनाऊं, ऐसे लिख लो, ये झेलम की सहायक नदी है किशन गंगा, किशन गंगा, जिसको नीलम भी बोलते हो कई बार आपने, है ना, नीलम। किशन गंगा झेलम की सहायक नदी है। आगे चल रहे हैं यहां से, तो ये सारे दोआब मैंने बता दिए ऑलरेडी आपको, सारे मैंने दोआब बता चुका हूं। सिंध सागर हो गया, चास हो गया, रचना हो गया, बारी हो गया, बिस्त हो गया, ये आपको मिल जाएगा, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट रिवर आती है हमारी Brahmaputra, very important, very very important. Brahmaputra river की बात करते हैं अभी हम। ब्रह्मपुत्र ड्रेनेज सिस्टम, देखो बेटा, जो हम ज्ञान ले रहे हैं ना, मैं आपको सिर्फ एक चीज बोलना चाहता हूं। हो सकता है मुझे, मैं अपने लिए बात करूं, मुझे चाचा चौधरी की कॉमिक्स पढ़ने में बड़ा मजा आ रहा है ना, पूरे दिन पढ़ दिया मैंने, लेकिन उसका मेरी लाइफ में यूटिलिटी क्या है, समझ रहे हो ना आपको। एक बात ध्यान रखना, आप UPSC एस्पायरेंट हो बेटा, आपके लिए जीवन में, आपके लिए क्या, दुनिया के हर इंसान के लिए जीवन में सबसे ज्यादा जो अगर महत्वपूर्ण है तो वो समय है। मैं सुबह से शाम से शाम तक चाचा चौधरी, ध्रुव, तुलसी, कमांडो ये पढ़ रहा हूं, पढ़ने में मुझे मजा आ रहा है, लेकिन उसका मेरी लाइफ में यूटिलिटी क्या है। तो आपको पढ़ने में आनंद आ रहा है, लेकिन आप वो सब पढ़ रहे हो जो आपके एग्जाम में आपका काम का ही नहीं है। तो ठीक है, आप पढ़े जरूर, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड नहीं पढ़े, ये बात ध्यान रखना। इस बात को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण तरीके से दिमाग में सेट कर लेना कि पर डे जो आप पढ़ रहे हो वो एग्जाम ओरिएंटेड कितना है, बस ये बात ध्यान रखें। वो मेरे एग्जाम में मुझे हेल्प कर रहा है या नहीं, मुझे आनंद आ रहा है उससे मेरे को कोई मतलब, अरे आनंद का मेरे को क्या करना है, आनंद मिलने से मैं कोई UPSC के सामने ये इतना बड़ा बहुत सारी बोरियां रख दूंगा, बड़े बड़े दस ट्रक ले जाके खड़ा कर दिया, ये देखो मुझे आनंद आया था इतना सब कुछ पढ़ने से। UPSC बोलेगा तुम्हारे आनंद का मुझे क्या करना, तुम्हें आनंद आ रहा है तो आता रहे, वो तुम्हारी लाइफ थी, तुमने अपना आनंद लिया। हम UPSC है, हमारा आनंद कुछ और ही है।
अब आई हमारी ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको जानेंगे। ब्रह्मपुत्र के बारे में बात करते हैं। ब्रह्मपुत्र, ये आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर आपको नजर आ रही है, ये ब्रह्मपुत्र रिवर है, ठीक है। ये तिब्बत से इसका ओरिजिन है, ये फिर इंडिया में, ओके, इंडिया के बाद इसके बाद ये चली गई आपकी बांग्लादेश में। तो इसका ओरिजिन भी, ये भी कैलाश मानसरोवर के नजदीक ही इसका ओरिजिन है, कैलाश मानसरोवर जो झील है ना। और बेसिकली आपकी जो ये कैलाश श्रेणी याद होगी आपकी, कैलाश श्रेणी याद है ना आपको, कैलाश श्रेणी, कैलाश श्रेणी, कैलाश श्रेणी से इसका उद्गम है, कैलाश श्रेणी इसका उद्गम है। और एक ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमा युंगडुंग, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर का नाम बता देता हूं, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर है, वहां से इसका ओरिजिन हुआ। चलती है, चलती है, चलती है, चलती है, और ये देखो यहां पे देखो बेटा, इसने यू कट बनाया, यू कट बना के इंडिया में एंटर करा। ये देखो यू कट बना के इंडिया में एंटर करती है, यू कट, यहां पे आके ये यू टर्न लेती है, ओके। इसका कारण है यहां पे सिंटेक्सियल बैंड है, सिंटेक्सियल बैंड, सिंटेक्सियल बैंड क्या है, जब हम जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, वहां पे मैं आपको ये सारे बैंड बताऊंगा। बस आप याद रखना कि यहां से आके एक अक्ष संघीय मोड़ बोलते हैं इसको, अक्ष संघीय मोड़, अक्ष संघीय मोड़ है ये। यू टर्न लेके इंडिया में एंटर करती है, याद रहेगा आपको, यू टर्न लेके इंडिया में एंटर किया, सिंटेक्सियल बैंड है, अक्ष संघीय मोड़, ठीक है। तो तिब्बत में इसको यारलुंग जैंगबो के नाम से जान रहे हैं। देखो ये नाम दिखा रखा है यारलुंग जैंगबो, कई बार इसको टी लिख देते हैं, कई बार ऐसे भी लिख देते हैं सैंगपो, ठीक है। यारलुंग, यारलुंग जैंग सांगपो के नाम से भी यहां पे इसको जाना जा रहा है। इंडिया में ये एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश, ये जो ऊपर वाला स्टेट है ना, ये हमारा, ये अरुणाचल प्रदेश है, ये अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश में ये एंट्री करती है। तो कौन से स्टेट से इंडिया में एंटर करती है, जल्दी से बताओ। अरुणाचल स्टेट, अरुणाचल प्रदेश से, जहां पे इसको सियांग नाम से जानते हैं, सियांग, सियांग नाम से जाना जाता है, सियांग। ओके, लोकल नेम है वहां पे इसका Siang, S I A N G, Siang नाम से जानते हैं। अब ये इंडिया में एंटर किया, अब इसके साथ कुछ नदियां इधर से आएगी, कुछ नदियां इधर से आएगी, है ना, कुछ नदियां इसमें इधर से आएगी, इसकी सहायक नदियां, ओके, और कुछ यहां से आ रही है और कुछ सहायक नदियां ऐसे आ रही है। तो आप मुझे बताओ, अगर मैं इसको बोलता हूं ए और इसको बोलता हूं बी, तो ए राइट हैंड साइड है या लेफ्ट हैंड साइड है, या बी राइट हैंड साइड है या लेफ्ट हैंड साइड है, कौन बच्चा मुझे बताएगा? ए बी को बताओ, लेफ्ट है या राइट है? ए राइट है या लेफ्ट, बी राइट है या left? A is right and B is left. गजब, अरे आप तो बहुत होशियार हो गए, इतना होशियार कैसे हुए आप? ठीक है, बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त। चलते हैं इधर, बांग्लादेश में एंटर करती है, बांग्लादेश में, और यहां इधर से आती है गंगा और आपस में मिल जाते हैं ये। ओके, बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जानते हैं। इधर से जब इंडिया से गंगा आएगी उसको बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानते हैं। ये आगे बढ़ेगी, मेघना इसमें आके मिलेगी और मेघना के नाम से ये चली जाएगी बंगाल की खाड़ी में। तो ये देखिए, अभी जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये लो, सांगपो आ रही है, ये सांगपो। ओके, इंडिया में यू टर्न लेके एंटर किया, इसको यहां देखो साफ लिखा है सियांग नाम से जान रहे हैं, सियांग। मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं, है ना, आपकी सुविधा के लिए इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूं, वरना क्या हुआ ना, ये लो, इसको देखो, Is it fine? अरे नाम नजर आ रहे हैं ना आपको, देखो जैसे कामेंग नजर आ रहा होगा, सुबनसरी नजर आ रहा होगा, रंगा नदी, जिया भरेली, मानस नजर आ रहे हैं ना आपको, नजर आ रहे हैं नाम सभी? ठीक है, क्लियर है। तो ये देखो ये आई इंडिया में, ये सियांग है, इंडिया में एंटर करती है सियांग, है ना, सियांग, सियांग कह लो या यहां पे दिहांग भी यही है, सियांग दिहांग। ओके, अब यहां से इसके राइट हैंड साइड पे देखो एक रिवर आ रही है सुबनसिरी, सुबनसिरी, ये आई अरुणाचल प्रदेश, यहां पे आके मिल गई इससे। अभी इसी सुबनसिरी की एक सहायक नदी है रंगा नदी, रंगा, रंगा नदी सुबनसिरी की सहायक नदी है। कभी आ जाए रंगा नदी किस तंत्र का हिस्सा है, तो ब्रह्मपुत्र का, और ब्रह्मपुत्र में भी सुबनसिरी की सहायक नदी है। दूसरा यहां पे एक और रिवर आ रही है आपकी कामेंग, कामेंग रिवर है। ओके, यहीं पे आपकी एक रिवर है, देखो ये मानस रिवर है, मानस, इसको मैं लिख देता हूं, ये है मानस। और यहां पे इन्होंने लिखा नहीं हुआ, मैं लिख देता हूं, एक रिवर है संकोश, संकोश, संक, अरे संतोष नहीं भाई, संकोश। और ये एक और रिवर है तीस्ता, तीस्ता, तीस्ता की एक सहायक नदी है रंगीत। तीस्ता आ रही है आपकी सिक्किम से, सिक्किम से आ रही है तीस्ता, और तीस्ता की सहायक नदी है एक रंगीत, रंगीत, रंगीत। और ये तीस्ता जाके मिल जाती है किसमें, ब्रह्मपुत्र में, तीस्ता ब्रह्मपुत्र। और ये तीस्ता रिवर ही आपका वेस्ट बंगाल और सिक्किम के बीच में बॉर्डर बनाती है, याद रखना। तीस्ता नदी क्या कर रही है, तीस्ता बनाती है पश्चिमी बंगाल, ये यहीं पे लिख देता हूं, पश्चिमी बंगाल प्लस किसके बीच में, और सिक्किम, इन दोनों के बीच में तीस्ता ही बॉर्डर बनाती है। तो हमारी राइट हैंड साइड की क्या होगी, सियांग या दिहांग, आप एक ही मानो इनको। सुबनसरी, सुबनसरी की सहायक है रंगा नदी, कामेंग, यहीं पे आपको याद आएगा एक और रिवर है ये जिया भरेली, जिया भरेली। और जो ये कामेंग है ना बेटा, इस कामेंग पे ही एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, Pakhui, Pakhui wildlife sanctuary. Okay, यहीं पे आपको काजीरंगा में भी मिलेगी, काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में भी मिलेगी आपको ये।
ये मानस है, मानस नेशनल पार्क है, ये मानस, मानस नेशनल पार्क। ओके, तो हो गया सुबनसिरी, रंगा नदी, कामेंग, जिया भरेली, मानस, संकोश, तीस्ता और तीस्ता की सहायक नदी है रंगीत, और तीस्ता वेस्ट बंगाल और सिक्किम के बीच में बॉर्डर बना रही है। ठीक है, इज इट फाइन? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन पे लिख के बताइए कि ये आपको समझ में आ रहा है या नहीं। Is it clear? मैं हट जाता हूं थोड़े समय के लिए अगर आपको कोई दिक्कत हो। ओके, चलो ये वाला मैप दिखाता हूं अभी आपको, ठीक है ना? ओके, वेल डन। चलो यहां पे थोड़ा और प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमने देखा अभी ये सियांग है, सियांग, सियांग आ गई, ये सियांग, ये हमारी ब्रह्मपुत्र है, है ना, ब्रह्मपुत्र। अभी तक हमने देखा तीस्ता, ये तीस्ता, तीस्ता की सहायक नदी रंगीत। ओके, ये हमने एक रिवर देखी संकोश, ये संकोश रिवर है। और बेटा यहां देखना, यहां पे भूटान है, ये, ये भूटान देश है, भूटान, तो याद रखना। फिर ये मानस रिवर है, मानस, ये भी भूटान से आ रही है। ओके, एक और रिवर है ये बरनाडी, बरनाडी अगर पूछ ले आपसे बरनाडी, अभी कुछ नहीं पता UPSC का, अभी UPSC का कुछ नहीं पता वो क्या पूछने वाला है आपसे, ये बरनाडी हो गई। ओके, और ये सुबनसरी, सुबनसरी की सहायक नदी रंगा नदी थी, ये जिया भरेली आ गई, यहीं पे कामेंग थी आपकी। अब ये तो राइट हैंड साइड हो गया। अभी हम बात करते हैं लेफ्ट हैंड साइड की। ए लेफ्ट हैंड साइड वाली ज्यादा पूछ रहा है UPSC, याद रखना। ब्रह्मपुत्र से जितनी भी नदियां पूछी है मैक्सिमम, आज तक जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे हैं वो पूछे हैं लेफ्ट हैंड साइड के, लेफ्ट हैंड साइड के। हालांकि एक बार क्वेश्चन उसने, अ, इस पे तीस्ता और रंगीत पे भी पूछा, मैक्सिमम क्वेश्चन लेकिन लेफ्ट हैंड साइड के है, इस साइड के। तो ये देखो यहीं पे आपको एक रिवर दिख रही है दिबांग, दिबांग, ये देखो, ये है दिबांग, ये ये बेटा दिहांग थी, सिहांग या दिहांग, ये है दिबांग, बांग है, बा बा, दिबांग, दिबांग। ओके, एक और नदी है यहां पे देखो, लोहित, लोहित है ये, लोहित। अरे मोहित नहीं बोला भाई, है ना, कभी सोचे सर मेरे नाम की नदी है, मोहित नहीं, लोहित, लोहित है। और इसी लोहित नदी पे धोला सादिया, धोला सादिया याद है ना, धोला सादिया, धोला सादिया, भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका सेतु याद आया होगा आपको, इसी पे लोहित पे है, ठीक है। उसके बाद है बूढ़ी दिहिंग, बूढ़ी दिहिंग, बूढ़ी दिहिंग। उसके बाद एक और रिवर है आपकी दीखू, ये रिवर है दीखू, दीखू रिवर है। ये एक रिवर है धनसिरी, नाम लिख रहा हूं बेटा ताकि आपको समझ में ना आ रहा हो तो लिखा हुआ तो याद आ रहा होगा, धनसिरी। ओके, एक और रिवर है यहां पे कोपिली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है, कोपिली, कोपिली रिवर है ये। ओके, एक और रिवर है यहां पे कोलोंग, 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 ये कोलोंग याद रखना, ठीक है। एक और रिवर है दीखू के, दीखू के इधर, दीखू से थोड़ा नॉर्थ में है दिसांग, है ना, दिसांग। इज इट फाइन? लिखा आपने? जल्दी से लिखो और बताओ मुझे बेटा। बाइलिंगुअल ऑलरेडी इंग्लिश में तो लिखा ही हुआ है ना बेटा, इंग्लिश में तो लिखा ही हुआ है, मैंने हिंदी में लिखा, अभी बाइलिंगुअल में क्या कर, ये कॉपिली लिखा हुआ है, कोलोंग लिखा है, भरेली, बरनाडी, मानस, संकोश। मैं तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए सरल कर रहा हूं, हिंदी में भी लिखे, इंग्लिश मीडियम सारा का सारा मैप बेटा इंग्लिश में ही है ये। बहुत बढ़िया, लाजवाब, बेहतरीन।
दूसरा मैप समझा देता हूं। दूसरा मैप समझाना क्या है, हम बनाएंगे आपके लिए, है ना, एक ऐसा मैप बनाएंगे कि आपको कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये लो, ये लो, काहे परेशान हो, है ना। ये आपकी कैलाश श्रेणी है, कैलाश, कैलाश, कैलाश श्रेणी। ओके, कैलाश श्रेणी में आपके मानसरोवर झील के नजदीक से निकलती है आपकी चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से यारलुंग सांगपो, यारलुंग सांगपो, ये यारलुंग सांगपो है तिब्बत में। इंडिया में यू टर्न लेके एंट्री मारी, ये एंट्री मार के चलती जा रही है, चलती जा रही है, चलती जा रही है, और इधर ये एंट्री मार गई बांग्लादेश में, और इधर आ गई बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, ठीक है। हालांकि इससे पहले इसमें बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जाना जाएगा, याद रखना ये बांग्लादेश है तो यहां पे ये जमुना के नाम से है। इधर से इंडिया से गंगा किस नाम से आ रही है, पद्मा, यहां पे आपस में मिल जाती है। अभी बात करते हैं इसकी, अब यारलुंग सांगपो की बात करते हैं। जैसे ही इसने एंट्री मारी, एंट्री मारते ही हमने इसको बोला सियांग, सियांग, ओके, और यही इसको दिहांग है अरुणाचल प्रदेश में, ओके। यहां पे इस पे सबसे पहले आई सुबनसरी, सुबनसिरी रिवर, इसकी सहायक नदी है रंगा नदी, रंगा नदी। यहां पे है कामेंग, कामेंग, कामेंग पे मैंने आपको बताया था पाखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, और यहीं पे आपको काजीरंगा में भी मिलेगी, काजीरंगा में भी कामेंग मिलेगी। उसके बाद है मानस, मानस नेशनल पार्क, ये आपकी कहां से आ रही है, भूटान से, मानस रिवर है ये। मानस के बाद आ गई संकोश, ये भी आपके भूटान बॉर्डर से आ रही है, इसका नाम है संकोश। और यहां से सिक्किम से एक रिवर आ रही है, सिक्किम, याद रखना सिक्किम से आ रही है आपकी तीस्ता, ये आ रही है तीस्ता, तीस्ता, और इस तीस्ता की सहायक नदी है रंगीत। और ये जो तीस्ता है ये सिक्किम और वेस्ट बंगाल का बॉर्डर बनाती है।
एक सेकेंड रुकिए, आई होप नाउ क्लियर। अभी ठीक है? जल्दी से बताओ, अभी जल्दी से बताओ, ठीक है? जल्दी से बताइए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके, चलो क्लियर है, वेल डन। कोई बात नहीं है, मशीन है, इट्स फाइन। स्टक हो गया था उसका, मशीन है, क्या करे वो, वो मजबूर है, वो भी अपने हाथों से मजबूर है। अभी इधर से आती है, सुनो, ये राइट हैंड साइड की हो गया बेटा, ये सब हो गई हमारी राइट हैंड साइड की। अब बात करते हैं लेफ्ट हैंड साइड की। लेफ्ट हैंड साइड की बात करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में सबसे पहले यहां पे आई है उत्तर पूर्व से, यहां पे आई है दिबांग, दिबांग। एक और रिवर है लोहित, दिबांग लोहित, ओके। उसके बाद बूढ़ी दिहिंग देखी थी आपने, है ना, बूढ़ी दिहिंग। उसके बाद है दिखू, दिखू, D I K H U, Dikhu. और यहीं पे था, अ, दिसांग, दिखू दिसांग, सही चल रहा है ना। उसके बाद यहां पे है धनसेरी, ये है धनसेरी। यहां पे है कोपाली, कोपाली, ओके। एक और रिवर थी आपका, उसका नाम क्या था? कोलांग, कोलांग। तो हो गया, ये लो आपका एक शानदार मैंने मैप तैयार कर दिया आपकी आंखों के सामने। Is it fine?
अरे क्लियर हो गया या नहीं बताओ बच्चों। आप अपनी पिक्चर क्वालिटी को इंप्रूव कर लेना, 360 पिक्सल पे कर लेना। अच्छा साइड प्लीज, बच्चे बोल रहे हैं सर साइड में हो जाओ। बेटा हुगली पे भी आएंगे, है ना, हुगली पे आएंगे, हुगली की भी बात करेंगे, अभी टेंशन ना लो, हुगली पे आने तो दो। ओके ग्रेट, सब समझ में आ रहा है इनको। पीडीएफ में ये नहीं मिलेगा भाई, है ना, ये तो बनाना पड़ेगा, ये पीडीएफ में नहीं मिलेगा, सॉरी उसके लिए। अब ये हाथ से बना रहा हूं तो पीडीएफ में कैसे मिलेगा, अब ये बोर्ड है यार, और मैंने देखा है इस स्मार्ट बोर्ड पे जो मैं फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट कर रहा हूं ना बेटा, वो सौ सौ एमबी की एक फाइल बन रही है, आपको पता है। मतलब इस क्लास को जब मैं पीडीएफ में कन्वर्ट कर रहा हूं तो हंड्रेड एमबी की एक फाइल है, आप समझ रहे हो। हंड्रेड एमबी का मतलब क्या है, अगर मैं एक महीने में तीस क्लास लेता हूं तो आपका तीन जीबी के आसपास ये फाइल हो जाएगी। आपके फोन क्या हो जाएगा, बिल्कुल संभाल नहीं पाएगा इन फाइल को, हैवी फाइल है थोड़ा, लैपटॉप वाली फाइल थोड़ा हल्की होती है। अगर आप फिर भी कहेंगे कि सौ एमबी की फाइल भेजो तो भाई भेज देंगे। अरे लो भाई साहब, आपकी खिदमत में हाजिर है। अभी क्लियर है बेटा, जल्दी से बताओ, शायद आज कुछ नेट का इश्यू चल रहा है। आ, कोई बात नहीं, मेरे पास तीन तीन नेटवर्क के आप बेटा देखो, मुझे पता है ये इंटरनेट ना, ये टेक्नोलॉजी है, थोड़ा गड़बड़ करती है, तो मैंने अपने पास तीन इंटरनेट के कनेक्शन है, तीन इंटरनेट कनेक्शन है, तीन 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 इंटरनेट कनेक्शन लिए हुए हैं, ठीक है। अभी एक में गड़बड़ है तो दूसरे पे शिफ्ट कर दिया, दूसरे पे गड़बड़ होगा तीसरे पे शिफ्ट कर देंगे, और अगर भाई तीसरा भी गड़बड़ कर दिया तो फिर तो क्या ही करेंगे, है ना।
हाँ, तो आपकी क्लास ऐसे नहीं रुकेगी, है ना। अगर कहते ना, अगर सारे के सारे कनेक्शन पीछे पड़ गए कि आज क्लास नहीं होने देंगे, तब तो बात अलग है। एक कनेक्शन के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो हमारी क्लास को रोक सके। दूसरे पे जाएंगे, दो कनेक्शन भी साथ छोड़ देंगे तब भी तीसरा है हमारे पास, ठीक है। और 300 300 एमबीपीएस के बेटा, टेंशन ना लो, 300 एमबीपीएस, 300 एमबीपीएस के है, 300 एमबीपीएस, 300 एमबीपीएस और 300 एमबीपीएस, ये लो, ठीक है, वेल डन। तो हम घबराएंगे नहीं, है ना, सारा इंतजाम करके। दो दो मैंने, सुनो, अगर लाइट भागती है तो दो दो मैंने क्या लगाए हुए हैं आपके लिए, आपके लिए है बेटा, दो दो इन्वर्टर लगाए हैं, दो दो इन्वर्टर लगाए हैं। देखो, एक बार लाइट चली गई तो मेरा एक इन्वर्टर काम करेगा, मेरा एक इन्वर्टर खराब हो गया तो फिर दूसरा काम करेगा। इसका मतलब जान रहे हो ना, इसका मतलब क्या है? आप इस बात का मतलब बताइए। मैंने तीन कनेक्शन क्यों लिए, मैंने दो दो इन्वर्टर क्यों लगवाए, बताओ क्यों लगवाए हैं? कोई जवाब दे सकता है इस बात के पीछे का लॉजिक? क्या गुरुजी को इंडिया में सबसे ज्यादा एनर्जी को कंज्यूम करने का मतलब मजा आ रहा है क्या? इतना ज्यादा इंटरनेट, इतना ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी क्या करेंगे सर? इसका एकमात्र उद्देश्य आप हो बेटा, समझ गए आप। मैं नहीं चाहता कि मैं अगर अपना एक दिन आपके साथ बिता रहा हूं ना, तो वो बिल्कुल भी इंटरप्शन फ्री होना चाहिए। ये मेरी कोशिश रहती है। पढ़ाई के समय आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। और इसका एक और दूसरा उद्देश्य है कि मैं वास्तव में चाहता हूं बेटा कि मैं जो बोलता हूं ना, वो बोलने के लिए नहीं बोल रहा। आपको मेरे लैंग्वेज से, मेरे डेडिकेशन से, मेरी बॉडी लैंग्वेज से आपको समझ में आता होगा। और वास्तव में जो मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूं उसके पीछे वास्तविक उद्देश्य है मेरे कि आप बनो।
क्योंकि जीवन में आपका, चलो मैं नहीं चाहता कि जितना स्ट्रगल मैंने लाइफ में किया आपको उतना देखना पड़े। इसका एक और उद्देश्य यह भी है। यहां अरे एक बात बताओ, एक बार हमने 1909 का सुधार करा लिया तो 1909 से 1919 में जाएंगे ना बेटा। अब 1919 में जो अचीव कर लिया 1935 में जाएंगे, 35 के बाद जाएंगे और आगे। जो सब कुछ मैंने झेल लिया इससे तो आगे ही लेके जाऊंगा ना आपको, पीछे थोड़ी ना, ऐसा थोड़ी ना 1919 से पीछे लेके चले गए अठारह में चले गए आपको लेके, नो, आगे जाएंगे। जहां तक मैं हूं उससे आगे लेके जाना है आपको, वहीं पे नहीं रोकना। तो आप मुझे बताओ, ये ए जो है ये पूरी गंगा रिवर है हमारी, इसको मैंने ए लिखा है, इसको मैंने बी लिखा है, तो ये ए लेफ्ट हैंड साइड है या राइट हैंड साइड है, बी लेफ्ट हैंड साइड है या राइट हैंड साइड है, मुझे इसका जवाब दीजिए, ए का जवाब दीजिए। ए और बी, ए क्या है और बी क्या है? ए बेटा, ए राइट कैसे हो सकता है? गंगा यहां से जा रही है, ये ओरिजिन है इसका, ये इसका यहां पे मुहाना बना रही है, तो आपने भी इधर से उधर मुंह करके खड़े हुए, तो आपका लेफ्ट गंगा का लेफ्ट, आपका राइट गंगा का, तो जो ए है ये लेफ्ट हुआ बेटा, और जो बी है ये राइट हुआ। ठीक है, चलते हैं यहां से आगे। तो ये देखो, बेसिकली जो गंगा है ये एक भगीरथी रिवर है, भगीरथी, और एक है अलकनंदा। भगीरथी है और एक है अलकनंदा। अलकनंदा, भगीरथी और अलकनंदा जब यहां पे मिल जाते हैं देवप्रयाग, है ना, प्रयाग मतलब दो नदियों का संगम। जब ये देवप्रयाग में मिलते हैं इसके बाद इसका नाम गंगा होता है, गंगा। तो इस देवप्रयाग, ये एक देवप्रयाग इसके ऊपर है रुद्रप्रयाग, इसके ऊपर है कर्ण प्रयाग, उसके ऊपर है नंद प्रयाग, और सबसे ऊपर है विष्णु प्रयाग। और ये देखो, ये है बद्रीनाथ, ये है केदारनाथ, और ये है गंगोत्री। याद रखना, गंगोत्री पे है भगीरथी, ओके, केदारनाथ पे है मंदाकिनी, और बद्रीनाथ पे है आपकी अलकनंदा, अगर कभी भी आ जाए। और यमुनोत्री पे है यहां पे यमुना। यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, बद्रीनाथ, अलकनंदा, केदारनाथ, मंदाकिनी, गंगोत्री, भागीरथी, यमुनोत्री, यमुना। ठीक है, अभी आ जाओ। सबसे पहले मैंने आपको बताया यहां पे है आपका गंगोत्री ग्लेशियर, है ना, गंगोत्री, गंगोत्री ग्लेशियर है। इस गंगोत्री ग्लेशियर से निकली आपकी भगीरथी, भगीरथी। ओके, यहां पे एक और ग्लेशियर है सतोपंथ, सतोपंथ, सतोपंथ ग्लेशियर। यहां से आपकी निकल के आ रही है अलकनंदा, अलकनंदा, ये है अलकनंदा, अलकनंदा। ये आपस में आके मिलते हैं कहां पे? देवप्रयाग। एक प्रयाग है, प्रयाग मतलब नदियों का संगम, देवप्रयाग है ये। इस भगीरथी की एक सहायक नदी है भिलांगना, भिलांगना। भगीरथी और भिलांगना जहां मिलते हैं वहां पे हमने टिहरी, टिहरी यहीं पे है हमारा टिहरी प्रोजेक्ट भी आपको याद होगा, टिहरी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट। अब ये अलकनंदा में बहुत सारी नदियां आके मिलती है। ओके, अनक अलकनंदा में धौली गंगा मिलती है, धौली, धौली गंगा। अलकनंदा में एक आके मिलती है नंदाकिनी, नंदाकिनी। इसमें एक और रिवर मिलती है पिंडर रिवर, पिंडर। और यहां से आके इसमें मिलती है मंदाकिनी, मंदाकिनी। तो ये इतने सारे इसके प्रयाग है, ये सब नदियां जहां पे आके इसको ज्वाइन कर रही है। तो इस वाले को तो हमने बोला देवप्रयाग, और यहां पे जो प्रयाग है दूसरे वाला प्रयाग का नाम मैं आपको बता देता हूं, ये रुद्रप्रयाग है, ये है रुद्रप्रयाग, ये है देवप्रयाग। यहां पे पिंडर और ये अलकनंदा, अलकनंदा में मिल रही है, तो यहां पे है कर्णप्रयाग, यहां पे है नंद प्रयाग, जहां पे नंदाकिनी मिलती है नंद प्रयाग, और जहां पे धौली गंगा मिलती है वहां पे है विष्णु प्रयाग, विष्णु प्रयाग। और इस मंदाकिनी पे यहां पे है केदारनाथ, ये केदारनाथ इस मंदाकिनी पे है। और यहीं पे जहां से आपकी अलकनंदा आ रही है वहां पे है आपका बद्रीनाथ, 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 केदारनाथ, ये यात्राएं सुनी होगी आपने। जब यहां पे ये इससे मिल जाती है, इसके बाद ये चलती है गंगा के नाम से आगे, उसके बाद इसका नाम हो जाता है गंगा। ये लो गंगा, और ये गंगा जाके अपना डेल्टा ये जाएगी बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। अब तो याद रखना ये रुद्रप्रयाग है, ये देवप्रयाग है। ये कई बार आपसे UPSC क्या पूछ सकता है, इन प्रयाग का नॉर्थ से साउथ ऑर्डर पूछ सकता है, साउथ से नॉर्थ ऑर्डर पूछ सकता है। याद रखना, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर, या ये पूछ लेगा विष्णु प्रयाग पे कौन सी दो नदियां मिलती है, या पूछ लेगा नंद प्रयाग पे कौन सी दो नदियां है, कर्ण प्रयाग पे कौन सी नदियां है, केदारनाथ पे कौन सी नदी है, या रुद्रप्रयाग पे कौन सी नदी है। तो याद रखो इस देव प्रयाग को हम याद रख लेंगे देव से, है ना, देव, देव नाम से याद रखेंगे। रुद्रप्रयाग को आर से, कर्ण प्रयाग को के से, नंद प्रयाग को एन से और विष्णु प्रयाग को वी से। तो वी एन के आर देव। तो देव, देव है, है ना, देव नाम का कोई व्यक्ति है, हमने उससे मांगा है वन कर। वन कर का मतलब वनों पर लगने वाला कर। तो वी से हो गया विष्णु, एन से हो गया नंद, के से मतलब हो गया कर्ण और आर से मतलब हो गया रुद्र। तो सबसे साउथ में तो देव रहेगा, बस याद रखना। तो वन कर मांगा है हमने किससे? देव बाबू से, है ना। देव बाबू आपको वन कर देना होगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। तो वन कर मांग लिया हमने, किससे मांगा है वन कर? देव से। विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, देव प्रयाग, बिल्कुल ऐसे विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, देव प्रयाग, ठीक है। वन कर देव, वन कर, याद हो गया ना? अरे कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना याद करने में? फटाफट बताइए। वन कर देव, कल एमसीक्यू में भी मैंने आपको एक कोड बताया था, ठीक है। असली जो मुद्दा है ना बेटा, अभी रुद्र है, ये रुद्र, बस आपको याद रखना रुद्र पे मंदाकिनी है। जब ये रुद्र है ना तो मंदाकिनी है, मंदाकिनी, मंदाकिनी का मतलब बिजली, रुद्र का मतलब कहते हैं ना इसने तो रुद्र रूप धारण कर लिया, यानी कि बिजली कड़केगी अब। तो रुद्र पे याद रखना मंदाकिनी, रुद्र पे क्या रखोगे? मंदाकिनी। अब नंद से नंदाकिनी याद रखना है, नंद से नंदाकिनी, नंद प्रयाग पे अलकनंदा में क्या मिलती है? नंदाकिनी। अभी कर्ण है, है ना, कर्ण, पांडव, कर्ण याद है ना महाभारत, पांडव से याद रख लेना पिंडर, पिंडर है तो पांडव और उनके साथ कौन थे अपोजिट में? कौरव पांडव, और उनमें कर्ण थे कोई, तो याद रखना कर्ण से याद रख लेना पिंडर, ओके। और विष्णु पे याद रख लेना धोली। तो इन नदियों का कॉम्बिनेशन याद रखना भी जरूरी है, ओके। कितने आसानी से याद हो गया ना। वन कर देव, नॉर्थ से साउथ है, अगर साउथ से नॉर्थ तो कोड ऐसे ही लिख लेना, ये साउथ हो जाएगा, उससे नॉर्थ, उससे नॉर्थ, उससे नॉर्थ, सबसे नॉर्थ। बद्रीनाथ, अलकनंदा, केदारनाथ, मंदाकिनी, गंगोत्री, भगीरथी, ये सब याद रखना है। और यहां के बाद चली है ये गंगा के नाम से आगे। अब इसके आगे की कहानी देखेंगे, इतनी कहानी हो गई, अब इससे आगे की चलते हैं। यहां से आगे, यहां से आगे चलते हैं अभी हम। तो हमने इतना पढ़ लिया कि ये भगीरथी है, ये अलकनंदा है, ये अलकनंदा, ये भगीरथी। यहां से देवप्रयाग है। अभी ये आगे चलती है, आगे चलती है, ये बंगाल की खाड़ी है, बंगाल की खाड़ी। तो ये गंगा हो गई, यहां से इसका नाम हो गया गंगा, गंगा नदी। अब यहां से एक और रिवर आ रही है, यमुनोत्री से आ रही है यमुना, यमुनोत्री से आ रही है यमुना, और यमुना इसको इलाहाबाद प्रयागराज में जाके ज्वाइन करती है। ये यमुना है, यमुना, और ये कहां से निकल रही है? यमुनोत्री से।
ठीक है, इस यमुना की एक सहायक नदी है टॉन्स, याद रखना यमुना की सहायक नदी है टॉन्स। अच्छा मुझे यह जवाब दीजिए कि जो यमुना है, यमुना गंगा की दाएं हाथ की सहायक नदी है या बाएं हाथ की? जवाब दो, यमुना गंगा की दाएं हाथ की सहायक नदी है या बाएं हाथ की? जल्दी से जवाब दीजिए। Right hand, well done, लाजवाब, राइट हैंड है बेटा ये। चलो अब ये गंगा पे आके मिल गई यमुना, ओके। यहां पे अब देखो लेफ्ट हैंड साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे है रामगंगा, राम गंगा, एक है गोमती, फिर है घाघरा। घाघरा में एक तरफ है शारदा, एक तरफ है राप्ती, राप्ती, गोमती, रामगंगा, गोमती, घाघरा, फिर है गंडक, फिर है बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक, फिर है कोशी, फिर है महानंदा। तो याद रखना महानंदा लेफ्ट हैंड साइड की अंतिम प्रमुख नदी है, गंगा की सहायक नदी, लेफ्ट हैंड साइड की अंतिम। और इसी महानंदा पे आपने नाम सुना होगा मेची, मेची डैम, मेची की बात सुनी होगी, मेची, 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 यहां पे मेची का नाम सुना होगा, Asian Development Bank, ADB, ADB, Mechi, okay, बहुत बढ़िया। इधर ये यमुना होगी, यमुना के बाद हो गई सोन, सोन, सोन रिवर है ना, सोन की सहायक नदी है उत्तरी कोयल, उत्तरी कोयल, उत्तरी कोयल रिवर है। और यहां पे है पुनपुन, एक और रिवर है पुनपुन, ये गंगा की सहायक नदी है। ओके, लास्ट में यहां पे इस पे बनाया गया है फरक्का बैराज, याद रखना Farakka barrage, Farakka barrage, Farakka barrage है गंगा पे। अब गंगा की सहायक नदी, गंगा की सहायक नदी है यमुना, ये यमुना, यमुना में आके मिलती है, एक रिवर आके मिलती है चंबल, चंबल यहां पे है केन बेतवा सिंध, केन बेतवा और सिंध, सब यमुना की है बेटा। और इस चंबल की है छिप्रा, काली सिंध, पार्वती, ये छिप्रा, काली सिंध और पार्वती, ये चंबल मिलती है इधर। नजर आ रहा है आपको? जल्दी से बताओ। और इस चंबल की सहायक नदी है बनास, इधर से है बनास। यहां पे भी मैं बता देना तो ये जो टोंस है ना, इस टोंस की सहायक नदी है गिरी, गिरी, टोंस की सहायक नदी है गिरी। फटाफट बनाओ इसको, फटाफट बनाओ। ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बना लिया है ना। ये काम आएगा बेटा, बहुत ज्यादा काम आने वाला है ये आपको, बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके लिए ये मैप। हाँ, बंदरपुछ बेटा ग्लेशियर है, है ना, बंदरपुछ ग्लेशियर से निकलती है, बंदरपुछ ग्लेशियर, ये बंदरपुछ ग्लेशियर है, बंदरपुछ ग्लेशियर है। जो यमुना है ना, अगर ग्लेशियर का नाम पूछ ले, यमुना के ग्लेशियर का नाम पूछ ले तो बंदरपुछ है। लो भाई साहब, हो गई साइड। और कोई आदेश हुक्म, कोई और आदेश हुक्म हो बताइए।
आज डेढ़ बजे वाली क्लास नहीं होगी बेटा, एक बजे तक तो यही चलेगा, ठीक है। अब जिन बच्चों के कल वाले भूगोल के महादंगल में जो क्वेश्चन पूछे थे मैंने, सारे एमसीक्यूज पूछे थे ना, रिवर, उसकी सहायक नदियों, ग्लेशियर्स पे थे, अभी सारे सही हो जाएंगे। आज वाला भी जो इवनिंग का सवा पांच बजे का भूगोल का महादंगल है, भारत की नदियां और नदियां उनकी सहायक नदियों पर ही है, इसलिए टेंशन नहीं लेने का। नेक्स्ट चलते हैं यहां से, ओके आगे चले ना, हाँ ठीक है। ये आप देख सकते हैं, यही सारी चीजें अब मैं आपको बता चुका। ये चंबल होगी, चंबल की सहायक बनास होगी, ये काली सिंध, ये पार्वती, ये सिंध, केन, बेतवा, टोंस। अच्छा याद रखना बेटा, टोंस पे याद रखना, एक टोंस गंगा की भी सहायक है और एक टोंस यमुना की भी सहायक है। सुनो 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 सुनो, अगर UPSC आपसे टोंस पूछता है, टोंस है ना, और हमने देखा टोंस यमुना की सहायक नदी, देखी हमने टोंस देखी, एक टोंस गंगा की भी सहायक नदी है, एक टोंस गंगा की भी है, तो UPSC दोनों ऑप्शन तो एक साथ नहीं देगा, ये बात तो पक्का है कि वो टोंस यमुना लिख देगा और टोंस गंगा लिख देगा। लेकिन सपोज करो अगर आपने सिर्फ ये पढ़ा है कि गंगा की सहायक नदी है टोंस, सपोज करो आपने ये पढ़ा है, लेकिन UPSC स्टेटमेंट में दे देता है यमुना के सामने टोंस, तो गलत मत करना, ए भी है, ये अलग है और ये अलग है, याद रहेगा। तो अगर यमुना के सामने टोंस, दोनों तो एक साथ नहीं देने वाला, तो लेकिन अगर हमने सिर्फ ये पढ़ा होता तो हमारा ये वाला हम इसको गलत काट देते और हमारा एक क्वेश्चन गलत हो जाता। ये देखो टोंस, यहां भी है टोंस, यहां पे भी है, ठीक है। यहां पे हमने बनाया फरक्का बैराज, ये देखो फरक्का बैराज है, मैं आपको बता चुका। और ये जब बांग्लादेश में एंटर करती है तो इसको पद्मा के नाम से जानते हैं। अब ये देखो, ये सोन बताई थी मैंने, सोन की सहायक नदी है रिहंद और कोयल, रिहंद और कोयल। यहां पे देखो एक पुनपुन रिवर है, ये लिखा बेटा पुनपुन लिखा हुआ है, ये पुनपुन पुनपुन, फिर आप कहोगे ये हुगली क्या है सर, ये हुगली बताओ, ये हुगली हुगली क्या है? अभी बताते हैं हुगली क्या है, सुनो। यहां पे देखो, ये हुगली, बेसिकली हुगली क्या है, एक डिस्ट्रीब्यूटरी है, गंगा नदी की डिस्ट्रीब्यूटरी, एक वितरिका के रूप में जानी जाती है। अब वितरिका क्या होता है? वितरिका है ना, डिस्ट्रीब्यूटरी है इसकी एक डिस्ट्रीब्यूटरी, वितरिका। ये देखो ये हुगली। अब इस हुगली की सहायक नदी है मयूराक्षी और ये दामोदर। दामोदर भी जाके किसमें जा रही है? हुगली में। मयूराक्षी, दामोदर, हुगली। और हुगली क्या है? गंगा की वितरिका। और यहां पे क्या है? फरक्का बैराज। ठीक है, बहुत ही बढ़िया, गजब। मयूराक्षी और दामोदर को याद रखना हुगली पे, ठीक है। यमुना की बात करते हैं, यमुना, ये यमुना इसकी सहायक नदी है। यमुना वाला मैप दिखाता हूं मैं आपको। ये देखो बेटा, मैंने बताया था ना यमुना, ये लो, ये यमुना, ये यमुना है, यमुना की सहायक नदी है। देखो ये टोंस, और ये यमुना पे ही इसकी एक सहायक नदी, टोंस की सहायक नदी है गिरी, ये याद रखो, ये गिरी है और ये टोंस है। ये इसकी सहायक नदी चंबल है, हमने देख लिया। चंबल की सहायक नदी ये बनास है, ये बनास, ये चंबल, और इधर है काली सिंध, इससे पहले है छिपरा, यहां पे छिपरा है, छिपरा, काली सिंध, पार्वती, और ये केन, बेतवा और सिंध, और ये यमुना जाके बाद में मिल जाती है गंगा में। यमुना में तो कोई ज्यादा टेंशन नहीं है।
पीडीएफ मिलेगा बेटा टेलीग्राम चैनल पे, मैंने कई बार बताया टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ मिलेगा। बाकी सारे बच्चे, कोई बच्चा देखो आपका ये नैतिक दायित्व है, मैं इधर पढ़ाने में बिजी हूं, आपका कोई भाई बंधु आके पूछता है सर का पीडीएफ किधर मिलेगा, मतलब मेरी क्लास का, मेरा तो क्या पीडीएफ मिलेगा आपको, तो टेलीग्राम चैनल बता दिया करें आप कमेंट सेक्शन में लिख के। दामोदर को आगे पढ़ाने से पहले मैं आपको एक और चीज बता देना चाहता हूं। दामोदर पे आगे जाने से पहले मैं कुछ दिखाना चाहता हूं बेटा आपको, सुनो। एक एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिस हो गई मुझसे, ठीक है। ये नागालैंड है, ये अरुणाचल है, ये हाँ मणिपुर, ओके, ये मिजोरम है और ये त्रिपुरा है, और ये आपको पता है मेघालय है, और ये हमारा असम है, ठीक है, ये सिक्किम है। यहां पे मैं आपको कुछ एक दो महत्वपूर्ण नदियां दिखा देना चाहता हूं। मणिपुर में आपको याद होगा, मणिपुर पहाड़, मणिपुर के अंदर हमने बहुत सारी हिल्स पढ़ी थी, पढ़ी थी ना, बताओ मुझे। तो यहीं पे मणिपुर से एक रिवर निकलती है, बराक रिवर। बराक रिवर थोड़ा नागालैंड में जाएगी, फिर ये असम में होती हुई और उसके बाद मिजोरम में होती हुई। रिवर का नाम है बराक। अरे भाई बराक नदी, बराक नदी है ये। इस बराक नदी को बांग्लादेश में सुरमा, इसी को सुरमा के नाम से जानते हो आप। अब इस बराक रिवर का ब्रह्मपुत्र से कोई लेना देना नहीं है, ये अलग ही है। अभी यहां मतलब ब्रह्मपुत्र जब इधर आके मिल रही है तो यहां पे इसका ब्रह्मपुत्र से कोई लेना देना नहीं है। बराक गई मणिपुर, नागालैंड, असम और मिजोरम, और यहां के बाद चली गई ये बांग्लादेश, ठीक है, बराक, यस। अब यहां पे इस बराक की एक सहायक नदी है धलेश्वरी, धलेश्वरी, ओके। यही त्रिपुरा में भी एक नदी है, त्रिपुरा में एक नदी है Feni, F E N I, Feni river, F E N I, Feni river. ये आपको करंट अफेयर में चर्चा में मिल जाएगी, फेनी।
याद रहने वाला है आपको बराक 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 बराक। आओ भाई, स्वागत है आपका। बच्चा कह रहा है सर मैं क्लास में आ जाऊं, आ जाओ, वर्चुअल क्लास है ये। फेनी रिवर, ठीक है, फेनी हो गई, बराक हो गई, फेनी हो गई, ठीक, ग्रेट। चल इसको लिख लेना, उधर ब्रह्मपुत्र में ही अपडेट कर लेना, जहां पे ब्रह्मपुत्र बनाया ना बेटा इसको उसमें ही अपडेट करना है आपको। अब आ जाते हैं दामोदर भैया के पास आते हैं। दामोदर भैया है ये हमारे दामोदर नदी बेसिन है ना। दामोदर मैंने क्या बताया था, हुगली में जाके मिलती है, हुगली आ रही है ये हुगली, हुगली में जाके मिलती है आपकी दामोदर। और हुगली में ही जाके मयूराक्षी थी आपकी, उधर मयूराक्षी भी याद रखना, मयूराक्षी, ठीक है। तो ये दामोदर है, इस दामोदर पे आपको कुछ याद रखना है। अभी ये दामोदर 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 गई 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 गई, ये जाके हुगली में चली गई। यहां पे इसके बहुत सारे डैम मिलेंगे आपको, तेनुघाट, कोनार, तिलैया, ओके, और मैथिन और पंचेत, पंचेत यही है। यहां पे देखो धनबाद, धनबाद है। आप बोलोगे सर थोड़ा सा मुश्किल सा हो गया है याद करना, तो मैं आपको कुछ बता देता हूं, ठीक है। ये दामोदर है, ये दामोदर भैया, ये दामोदर है, दामोदर नदी है ये, दामोदर, दामोदर है ये। आ, दामोदर पे इसकी एक सहायक नदी है कोनार, कोनार, ओके। एक है बराकर, बराकर, एक और इसकी सहायक नदी है बराकर, बराकर। अब इस पे बहुत सारे आपको बांध देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये दामोदर रिवर निकलती कहां से है? छोटा नागपुर के पठार, ये याद रखना, छोटा नागपुर का पठार, छोटा नागपुर पठार। अब इस पे बहुत सारे आपको बांध मिलेंगे। यहां पे मिलेगा तेनुघाट, तेनुघाट, तेनुघाट है यहां पे, ओके। यहां पे कोनार है, यहां पे है कोनार, ओके। बराकर पे है तिलैया, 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 ओके। यहां पे है, यहां पे कौन सा है? मैथन, मैथन, मैथन। और यहां पे है पंचेत। किस पे? पंचेत है दामोदर पे, पंचेत। और ये इधर हुगली आ रही है, हुगली से जाके मिल जाती है, ये हुगली है ये। तो पहला कौन सा है? तेनुघाट को किससे याद रखेंगे? टी से। कोनार को किससे याद रखेंगे? के से। तिलैया को किसके याद रखेंगे? टी से। मैथन को किससे याद रखेंगे? एम से। और पंचेत को किससे याद रखेंगे? पी से। यानी कि तेनुघाट, कोनार, तिलैया, मैथिन और पंचेत। तो किस तरह से है ये आपके सारे बांध? देखो आपके कुछ इस तरीके से, तेनुघाट, कोनार, तिलैया, मैथिन और पंचेत। तो यानी कि आपसे पूछ सकता है इनमें से कौन सा बांध आपका दामोदर नदी पे है? दामोदर, दामोदर पे कौन कौन से बांध है? तो याद रखना दामोदर कि दामोदर भैया है हमारे एक दामोदर भैया, उनको टिकट चाहिए, टिकट चाहिए किस चीज का? एमपी का। एमपी बनना चाहते हैं भाई वो। दामोदर भैया को एमपी का टिकट चाहिए। टी के टी एमपी, तेनुघाट, कोनार, तिलैया, मैथन और पंचेत। बहुत सारे हो सकते हैं लेकिन मेन की बात कर रहे हैं बेटा, मेन, ठीक है। टिकट चाहिए दामोदर भैया को, एमपी बनना है, ठीक है। दामोदर भैया एमपी बनना चाहते हैं, टिकट चाहिए उनको। कहां का चाहिए? या तो झारखंड से चाहिए होगा या वेस्ट बंगाल से चाहिए। टिकट चाहिए एमपी का। याद रहने वाला है आपको? फटाफट फटाफट बताओ मुझे। ये जो हुगली आ रही है ना बेटा, ये हुगली है, इसी हुगली की एक और सहायक नदी है अजय, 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 हुगली, हुगली की ही एक और सहायक नदी है अजय है।
सब रिवीजन करा दूंगा, टेंशन ना लो। आज की जैसे ही क्लास एंड होगी ना, आप सारी चीजें आपकी उंगलियों पे आ चुकी होगी। मैं आपके सामने यही डेमोन्स्ट्रेशन देने वाला हूं सारी रिवर्स का, तो घबराइए मत, मैं हूं आपके साथ। नेक्स्ट चलते हैं। अब प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदी देखते हैं। प्रायद्वीपीय भारत में कौन कौन सी नदी है हमारी? महानदी, नर्मदा, तापी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, वैगई, पेरियार, ये सारी नदी नदी है। सबसे पहले बात करते हैं महानदी। ये देखो महानदी कहां से निकलती है? दंडकारण्य है ना, सिहावा के पास से, छत्तीसगढ़। ये देखो महानदी आठ सौ सत्तावन किलोमीटर लंबी है, ठीक है। ये गोदावरी है, ये लेंथ देखनी हो, ये वाला सेगमेंट अगर देखना हो तो देख लेना। कई बार सबसे लंबी और सबसे छोटी ऐसे पूछ लेता है कि अपवाह कि उसकी लेंथ के हिसाब से कौन ज्यादा लंबी है, कौन ज्यादा छोटी है। तो ये मैंने आपको दिया है। जैसे ये आपका प्रायद्वीपीय भारत का है, यहीं पे मैंने आपको एक दिया था, याद होगा गंगा के टाइम पे ये वाला, ये गंगा, रामगंगा, इनकी भी मैंने लेंथ वगैरह दिखाई है, आप इसको नोट कर सकते हो। दामोदर हो गई, प्रायद्वीप पे आ गए महानदी पे। महानदी का हमने देखा, महानदी दंडकारण्य है, ठीक है। अभी दिखेगी ना बेटा, उससे क्या टेंशन है। ये देखो ये महानदी है आपकी, ये जो पूरी चल रही है ना बेटा, ये पूरी की पूरी ये आपकी महानदी है। ये बंगाल की खाड़ी में अपना डेल्टा बनाया है इसने। ये पूरी की पूरी महानदी, ये महानदी का लेफ्ट, ये महानदी का राइट। तो इसकी राइट हैंड साइड पे सहायक नदी कौन सी है? शिवनाथ, या कई बार आप इसको शिवनाथ भी बोल देते हैं, शिवनाथ, शिवनाथ, हस दो, हस दो, ओके। उसके बाद है मंड और उसके बाद है इब। ये आ सकता है बेटा, है ना, ये क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। यहां पे एक आपका बांध बना है जिसका नाम है हीराकुंड, हीराकुंड, हीराकुंड बांध है बेटा। एटलस में तो आपको ये सारी चीजें इतना बड़ा नहीं मिलेगी। ये आपको पता है, ये जो आपको ये सब नजर आ रहा है, ये सब नजर आ रहा है, मैक्सिमम चीजें मैंने अपने हाथ से, ये सब जो नजर आ रही है ना, ये ये खुद की ड्रॉ की हुई है। ये जो नजर आ रही है खुद की ड्रॉ की है, नहीं मिलेगी आपको, इसलिए इसको अपनी कॉपी में बना के रखे।
इधर है जोंक, इधर देखो राइट हैंड साइड पे है जोंक, फिर ये है ओंग और ये है तेल, तेल नदी। अगर कभी पूछ ले तो शियोनाथ, शियोनाथ हसदो मंद इब जोंक ओंग टेल, तो शियोनाथ हसदो मंद इब, ठीक है। और इधर से कौन सी है? जोंक ओंग तेल। याद रहेगा? मैं तो इसको ऐसे याद रखता हूं जैसे कोई नाम है Shami, S H M I, Shami, Shami है ना, शमी है ना ये, और जोत, शमी जोत, कोई नाम से याद रख लो इसको। मैंने तो ऐसे ही, मैंने तो अपनी, जब मैं नोट्स बनाता था ना बेटा, मैंने तो अपने नोट्स पे बिल्कुल सेम ऐसे ही बना लिया था, शमी जोट। शमी यानी कि ये ऐसे इसको मैंने किया ना, ये नॉर्थ वाला यानी कि ये नॉर्थ वाला, इधर वाला ये वाला हो गया और इधर वाला ये वाला हो गया, तो एस एच एम आई और जे ओ टी जोट। आप कैसे याद करोगे आप देख लेना, ठीक है। शमी जोत, शमी जोत, शमी जोत हो गया ये। ये लो भाई साइड प्लीज हो गए, है ना। महानदी, आगे चले यहां से, इट्स फाइन। नेक्स्ट चलते हैं। अब आ गई गोदावरी। गोदावरी बहुत ही महत्वपूर्ण रिवर है, UPSC ने बहुत क्वेश्चन पूछे हैं भाई इस पे, है ना, गोदावरी पे बहुत क्वेश्चन पूछे हैं। तो गोदावरी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये गोदावरी, गोदावरी नदी ये इधर आती है आपकी बे ऑफ बंगाल में। ये देखो, ये बीचों बीच जो है आपकी ये गोदावरी चल रही है, ये गोदावरी है, बीचों बीच जो है ना गोदावरी है ये।
ये गोदावरी बंगाल की खाड़ी में जाके इसने अपना डेल्टा बनाया। अब ये देखो बेटा, यहां पे है Penganga, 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 okay, एक वर्धा, वर्धा, इधर फिर है वेन गंगा, ये वेन गंगा, और ये वेन गंगा किससे मिलके बनी है? कहाना और पेंच, ये कहाना और पेंच एमपी में है ना, कहाना पेंच, उनसे मिलके बनी वेन गंगा। अब ये वर्धा और वेन गंगा आपस में मिलके बनाती है प्रणहिता, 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 प्रणहिता। याद रखना, वर्धा और वेन गंगा आपस में मिलती है तो बनती है प्रणहिता। इधर से एक और रिवर आ रही है Indravati, Indravati national park, Indravati tiger reserve, इसी पे चित्रकूट वाटरफॉल भी है, नाम है इंद्रावती, इंद्रावती, ओके। और एक और एक और नदी आ रही है सबरी, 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 और इस सबरी की एक और सहायक नदी है सिलेरू। सबरी की सहायक नदी मिलेगी आपको सिलेरू, ये है सबरी। टेंशन ना लो, अभी आऊंगा वापस से फिर से। इधर है मूला, मूला, ये मूला है, ये मंजरा है, मंजरा, मंजरा, और ये है माहिर, मूला, मंजरा, माहिर। एक और रिवर आती है यहां पे पूर्णा, पूर्णा, पूर्णा रिवर है एक और, पूर्णा। ठीक है, समझ में आया आपको? अब अब ज्ञान की बात क्या है सुनो। अभी ज्ञान की बात यह है, नई चीज जो हमारे मिलने वाली है यहां पे नया है कि जो ये पेन गंगा है अजंता की पहाड़ियों से निकलती है। अजंता की पहाड़ियां, अजंता, अजंता से निकला पेन। वर्धा निकलती है सतपुड़ा से, सतपुड़ा से निकली है वर्धा, सतपुड़ा। और ये जो माहिर है ये निकली है बालाघाट से, बालाघाट से, बालाघाट से मंजरा। और गोदावरी का ओरिजिन कहां है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में, ओके। आपके त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर, नासिक आपने नाम सुना होगा, नासिक, त्र्यंबकेश्वर।
तो त्र्यंबकेश्वर से गोदावरी निकली, गोदावरी की लेफ्ट हैंड साइड पे है पूर्णा, पेन गंगा। ये पेन बस याद रखना, अजंता की गुफाएं है ना, अजंता, अजंता, हाँ अजंता की गुफाओं में पेन गंगा। सतपुड़ा, वर्धा, इस वर्धा की सहायक नदी है पेन गंगा। ये पेन गंगा है ना बेटा, ये ये पेन गंगा मिलती है वर्धा में, यहां पे ये पेन गंगा वर्धा की सहायक नदी है। इधर से काहना और पेंच दोनों मिलके बनी वेन, पेन गंगा, वेन गंगा। और ये वेन गंगा और ये वर्धा जब ये डब्ल्यू डब्ल्यू आपस में मिले, तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू जब आपस में मिले तब बनी प्रणहिता, प्रणहिता। ओके, इधर से इंद्रावती है, इंद्रावती चित्रकूट जलप्रपात, Indravati national park, Indravati tiger reserve, ये आके मिलती है। उसके बाद एक और सहायक नदी है सबरी, सबरी की सहायक है सिलेरू। इधर है मूला, मंजरा, मंजरा निकलती है बालाघाट रेंज से, और ये है माहिर। समझ में आया? ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही लाजवाब। ठीक है, पीडीएफ मिलेगा भाई, मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, पीडीएफ तो हमेशा से ही मिलता आया है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट कैसे चलते हैं? नेक्स्ट हम ऐसे चलेंगे, ये त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में त्र्यंबकेश्वर, ठीक है, वहां से एक रिवर निकलती है, रिवर का नाम है, रिवर का नाम है गोदावरी, और ये आंध्र प्रदेश में जाके इसने बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है। अब इसकी सहायक नदी है, सबसे पहले आती है पूर्णा, पूर्णा, ओके। यहां पे है अजंता की पहाड़ियां, अजंता, अजंता से निकला है पेन गंगा, पेन गंगा, ओके, यही सतपुड़ा है, अजंता, सतपुड़ा, सतपुड़ा से निकली है आपकी वर्धा, वर्धा। अब इस पेन गंगा ने इस वर्धा को ज्वाइन कर लिया, कोई बात नहीं। इधर से एमपी से आ रही है कहना, एक आ रही है पेंच, कहना और पेंच आपस में मिल गए, बन गई वेन गंगा, वेन गंगा। ये पेन गंगा और ये वेन गंगा आपस में मिल जाते हैं, और पेन गंगा और वर्धा आपस में मिलते हैं, यहां पे बनती है प्रणहिता, प्रणहिता। ये प्रणहिता आके मिल गई गोदावरी में। एक और रिवर आती है इंद्रावती, इंद्रावती, इंद्रावती आ गई ये इंद्रावती। इसी इंद्रावती पे है आपका चित्रकूट जलप्रपात, चित्रकूट जलप्रपात। इसी इंद्रावती पे आपका Indravati tiger reserve, tiger reserve. इसी पे है आपका इंद्रावती नेशनल पार्क। एक और नदी आती है सबरी, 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 वो आके मिलती है गोदावरी में। इस सबरी की सहायक नदी है सिलेरू, सिलेरू। इधर आती है मूला, मूला। ये एक और आती है मंजरा, मंजरा, मंजरा आती है बालाघाट से, ये बालाघाट। और यहां पे एक और आती है माहिर। तो एम एम एम, ठीक है। तो गोदावरी में मूला भी है, मंजरा भी है और माहिर भी है। तो गोदावरी पे मूला, मंजरा, माहिर तीनों है, ट्रिपल एम है। ठीक है, समझ में आया ना आपको ये सब? बच्चे कह रहे सर ये कौन सा फॉर्मूला है? ऐसे ही फॉर्मूले होते हैं बेटा कई बार ना। ठीक है, अब आते हैं हम कृष्णा पे। कृष्णा, कृष्णा का नाम सुना है ना आपने? कृष्णा, महाबलेश्वर, महाराष्ट्र में महाबलेश्वर। ये देखो कृष्णा, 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 ये भी आंध्र प्रदेश। गोदावरी भी थी आंध्र प्रदेश, कृष्णा आंध्र प्रदेश, ठीक है, बंगाल की खाड़ी है ये इधर। अब देखते हैं कृष्णा को। ऐसे मिलते हैं आपको ऑनलाइन मैप, मैंने जानबूझ के लगाया है कि देखो कैसे मैप मिलते हैं, कैसे याद करोगे इन मैप को आप, कैसे याद करोगे, मुश्किल बड़ा है ना। हम है ना आपके लिए, टेंशन क्यों लेते हैं। आ जाओ, यहां पे है महाबलेश्वर, महाबलेश्वर, यहां से निकली कृष्णा, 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 ये लो बंगाल की खाड़ी। जाओ, यहां पे एक इसकी सहायक नदी आएगी, ये इसको मैं कृष्णा यहीं पे लिख देता हूं कि ये कृष्णा है, कृष्णा, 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 कृष्णा। एक रिवर है भीम, और भीम की सहायक नदी है सेना, भीम की सेना, तो हो गई भीम सेना। कई बार भीम सेना, जैसे चंद्रभागा को चेनाब बोल दिया तो इसको आपने भीम सेना हो गई, भीम सेना। भीम सेना के बाद है मूसी, मूसी, और उसके बाद है मुनेरू, मुनेरू, मूसी मुनेरू। उसके बाद है इधर से आएगी कोयना, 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 वरना, कोयना वरना, कोयना वरना, कोयना वरना। उसके बाद आ गया पंचगंगा, कोयना वरना पंचगंगा, पंचगंगा। इंग्लिश में भी लिख लेना इसको आप, P A N C H, Panchganga. Okay, एक और है दूध गंगा, दूध गंगा, ओके, उसके बाद है तुंगभद्रा, है ना, नहीं घाट प्रभा, घाट प्रभा आएगी, सॉरी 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 सॉरी, यहां पे आएगी घाट प्रभा, घाट प्रभा, फिर आएगी माल प्रभा, माल प्रभा, और फिर तुंग और भद्रा, इस तरह से चलेगा ये तुंगभद्रा, ठीक है, तुंग और भद्रा, तो ये बन जाएगी तुंगभद्रा, तुंग और भद्रा, तुंगभद्रा। तो ये कोयना, सबसे पहले मैं आपको एक बार रुकिए, ये लो, ठीक है, थोड़ा बेटा बारीक काम है ना, ना ये समझाने में एक एक चीजों में थोड़ा टाइम लगता है आप, ताकि आप अच्छे से इसको बना सके, ठीक है। अब, अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जैसे हम्पी है, आपने नाम सुना होगा हम्पी, हम्पी वो तुंगभद्रा पे है बेटा, है ना, तुंगभद्रा हम्पी। और जो माल प्रभा है, ये माल जो प्रभा है, इसके आसपास भी आपको बहुत सारे हिस्टोरिकल साइट्स मिलने वाली है। माल प्रभा के पास एहोल, एहोल के मंदिर याद है ना, एहोल, पट्टादकल, पट्टादकल और बादामी, एहोल, पट्टादकल और बादामी, एहोल, पट्टादकल और बादामी। टेंपल याद है ना, एहोल मंदिर, एहोल मंदिर, पट्टादकल मंदिर और बादामी मंदिर, एहोल, पट्टादकल, बादामी।
ठीक है, तो भीमसेना, मूसी, मुनेरू, कोयना, वरना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, तुंगभद्रा। आंखें बंद करो, आंखें बंद करो और लेफ्ट हैंड साइड की सोचते हैं भीम, सेना, मूसी, मुनेरू। राइट हैंड साइड में चलते हैं कोयना, वरना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, तुंगभद्रा। तुंगभद्रा पे एमपी है और माल प्रभा पे ऐहोल, पट्टादकल और बादामी है। ठीक है, आर्ट एंड कल्चर में पढ़ा होगा आपने, पढ़ा है ना? वेल डन। कला और संस्कृति में पढ़ा है, बच्चे बोल रहे हैं कि सर कला संस्कृति में पढ़ा है। बच्चे कह रहे सर हमने आंख बंद किया तो हमें नींद आ गई। अरे भाई कैसी बात कर रहे हो। ठीक है, तो ये हो गई हमारी कृष्णा। अभी आप देखो बेटा, ये मैप और ये मैप, ये मैप, ये मैप, कौन सा ज्यादा अच्छा है आप ये बताओ। ये वाला ज्यादा अच्छा है, आसान है, या ये वाला? ये बताओ कौन सा ज्यादा आसान है। चलते हैं, अब आते हैं कावेरी पे। कावेरी, कावेरी कर्नाटक में ब्रह्मगिरी सी पहाड़ियों से निकलेगी। ये आ गई कावेरी, ये देखो ये कावेरी है। ठीक है, कावेरी की बात करते हैं। कावेरी का हमारे पास क्या है, कुछ है क्या? यस, कावेरी पे हम काफी कुछ रखते हैं। यहाँ पे ये कावेरी है बेटा, यहां पे देखेंगे ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां, कर्नाटक, कर्नाटक से तो कावेरी है ये। कावेरी बीचों बीच जो चल रही है ये पूरी की पूरी कावेरी है। ये बीच में ये कृष्ण, कृष्ण राज सागर डैम आ गया, ओके। यहीं पे ये बीच में आ गया शिवा समुद्रम जलप्रपात, ओके। यहीं पे आ गया होगेनकल जलप्रपात, यहीं पे ये बीच में आ गया मेटूर डैम। ये कावेरी चल रही है, कावेरी चल रही है ये कावेरी।
कावेरी। तो सबसे ऊपर है हेरांगी, हेमावती, शिमशा, अर्कावती। हेरांगा, हेरांगी, हेमावती, शिमशा, अर्कावती। थोड़ा साउथ के नाम है, आपको याद इतना कॉमन है भी नहीं ना बेटा, आप सुनते नहीं। नॉर्थ इंडिया के ज्यादातर आप प्लेन वाले हिंदी भाषी बेल्ट के बच्चे हो, तो पहली बार सुनने में हो सकता है आपको ये याद रखने में थोड़ा तकलीफ हो, लेकिन ये आपका भारत है, समझो, इस पूरे भारत को देखो, पूरा भारत जानना है आपको। तो हेरांगी, हेमावती, शिमशा, अर्कावती। ओके, यहां पे है लक्ष्मण तीर्थ, लक्ष्मण तीर्थ, कबानी, सुवर्णवती, भवानी और अमरावती। ये देखो अमरावती। तो क्या है? लक्ष्मण तीर्थ, कबानी, सुवर्णवती, भवानी और अमरावती। ये अमरावती है, ये अर्कावती है, याद रखना, ये अर्का है, अर्कावती, और ये है अमरावती, अमरावती, अर्का, अमरा। कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कैसे याद करोगे इसको, कैसे याद करोगे? ऐसे ही कर लो। मैंने तो बड़ा अजीब सा नाम याद किया था, है ना। आपको बताऊंगा तो आपको हंस हंसी आएगी भाई, आपको बताऊंगा तो आपको या हंसी आएगी। H two S, हमने अर्कावती नाम के व्यक्ति को, अर्कावती को H two S hydrogen sulphide, Arkavati, है ना। अब ये ये इसके साथ रिएक्शन हो गया तो उसने उल्टा सीधा कुछ भी बोलना शुरू कर दिया। अभी H two X, H two S गया अर्कावती के पास, अभी उल्टा सीधा लक्ष्बा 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 करने लगा। तो लक्ष्बा का मतलब लक्ष्मण तीर्थ, कबानी, स्वर्णवती, भवानी, अमरावती। H two S, Arkavati और लक्ष्बा। और ये आपकी कावेरी ऐसी नदी है, कावेरी नदी ऐसी है कि इसको दक्षिण की गंगा बोला जाता है। देखो दक्षिण की गंगा दो नदियां हैं, गोदावरी को भी दक्षिण की गंगा बोलते हैं और कावेरी को। गोदावरी को इसलिए बोला जाता है उसका जिस तरह से उत्तर भारत में गंगा का अपना एक धार्मिक सांस्कृतिक महत्व है, सेम वैसा महत्व गोदावरी का दक्षिण भारत में, तो दक्षिण की गंगा।
सेकंड कावेरी, कावेरी ऐसी रिवर है जिसको दक्षिणी पश्चिमी मानसून से भी बरसात होती, मतलब वर्षा का जल मिलता है, और उत्तर पूर्वी मानसून से भी, तो एक तरह से वो सदा नीरा बनी रहती है। तो एच टू एस अर्कावती लक्ष्बा, अगर याद कर सकते हो तो बेटा कर लेना, बस लक्ष्बा में याद रखना ये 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 अमरावती है। तो अमरावती, भवानी, स्वर्णवती, सुवर्णवती, स्वर्णवती याद रखना। एक स्वर्ण रेखा है, एक स्वर्ण रेखा भी आएगी, लेकिन ये है स्वर्णवती, ये कबानी और ये लक्ष्मण तीर्थ। अब ये डैम वैम सब बाद में कराऊंगा, हालांकि इसमें डैम नजर आ रहे हैं। कृष्ण राज सागर है, शिवा समुद्रम वाटरफॉल है, होगेनकेलन फॉल है, मैटूर डैम है, बाद में बात करेंगे इनकी, अभी नहीं करेंगे। जैसे हमने उसमें किया था ना, माउंटेन में पहले रेंजेस देखी, फिर उनकी पीक देखी, फिर हमने पासेस देखे। तो पहले सारी नदियां देखेंगे, फिर उनके ऊपर की परियोजना देखेंगे, ताकि वॉमिट ना लग जाए, है ना, ज्यादा हो जाएगा ना तो वॉमिटिंग का फीलिंग आने लगता है। फिर बच्चे कह रहे सर अपने हाथ से आप मैप बना दीजिए, लो ये कौन सी बड़ी बात हो गई है ना। ये लो, ये ब्रह्मगिरी है, कर्नाटक के अंदर ब्रह्मगिरी, यहां से निकली आपकी कृष्ण, ये कावेरी है ना, कावेरी है, ये कावेरी है, ये कावेरी है। इसको थोड़ा सा कावेरी को दिखा देते हैं एक बार, ये कावेरी है, ये कावेरी जा रही है। अब इधर आ गया हेरांगी, हेरांगी, हेंगा, हेमावती, ओके, शिमशा, और ये है अर्कावती, अर्कावती। तो एच टू एस, ठीक है। इधर क्या है, लक्ष्मण तीर्थ, लक्ष्मण तीर्थ, के से काबिनी, बी से लक्ष्य, एस है ना तो सुवर्णवती हो गया, सुवर्णवती, बी से भवानी और लक्ष्बा अमरावती, अमरावती। ये लो, कौन सी बड़ी बात हो गई।
ऐसे ही याद करो बेटा, वो आपको उसमें नजर नहीं आएगा। एटलस से आप रिवर्स को नहीं समझ सकते, एटलस से नहीं समझ सकते। रिवर्स को समझने का एकमात्र तरीका, सबसे आसान तरीका यही है, प्लेन पेज पे बनाओ, left hand side right hand side दिखाओ, यहां पे जो भी उस प्लेन पेज पे लिखना है लिख लो, ज्यादा अच्छा रहेगा। ओके, वेल डन, बहुत ही बढ़िया। एटलस में आपको सहायक रिवर मिलेगी नहीं। एटलस आपको कैसा होता है मैं आपको बताता हूं, एटलस कैसा होता है। ये देखो, ये एटलस होता है, ऐसे दे देंगे आपको। अब इससे UPSC का क्वेश्चन सॉल्व होगा क्या? अभी UPSC ने तो आपको एटलस बना के नहीं दी कि ये लो मेरा एटलस, मैं इसी से क्वेश्चन पूछूंगा। UPSC की तो कोई नहीं है, ये मेहनत खुद ही करनी पड़ेगी, ये ये सब खुद बनाने पड़ेंगे बेटा आपको, ठीक है। वेल डन, आगे चलते हैं। अब आ गई नर्मदा, नर्मदा, नर्मदा रिवर। अभी बेटा इनका डायरेक्शन याद रखना, डायरेक्शन याद रखना। चलो अगर मैं आपको कहूं जो हमारी सिंधु रिवर है, जो इंडस रिवर है, वो ईस्ट की ओर बहने वाली है या वेस्ट की ओर है? कौन बता, कौन बच्चा बताएगा? उसी तरह से अगर मैं आपको कहूं गंगा, गंगा पूर्व की ओर बहने वाली है या पश्चिम की ओर, ईस्ट है या वेस्ट है? अगर मैं आपको कहूं गोदावरी, ईस्ट है या वेस्ट है? अगर मैं आपको कहूं ब्रह्मपुत्र, ईस्ट है या वेस्ट है? कृष्णा, कावेरी, ईस्ट है वेस्ट है? दामोदर, महानदी, ईस्ट है वेस्ट है? ये याद रखना। चलो इसको बताना मुझे, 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 मुझे इंडस का बताओ, इंडस बताओ, ईस्ट है या वेस्ट है? सब बच्चे बता रहे हैं गंगा ईस्ट है, गोदावरी ईस्ट है, ओके, सिंधु, ठीक, बहुत बढ़िया। ये याद रखने हैं आपको। हाँ, अलग से सारी चीजें नहीं बताऊंगा, कुछ चीजें आप खुद भी याद रखो। अब कोई छोटी सी चीज मिस हो गई तो इसका मतलब थोड़ा ही ना सर आपने तो बताया ही नहीं था गोदावरी किधर जाती है, यही क्वेश्चन पूछ लिया। अरे मैंने नहीं बताया था, मैंने नहीं बताया था, लेकिन अगर मैंने आपको ऐसे दिखा दिया कि ये गोदावरी जा रही है तो इसका मतलब क्या है, ये भारत का पश्चिम है, ये भारत का पूर्व है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर जाती है।
ठीक है बेटा, आप किसी भी रिवर को वो ईस्ट जाती है वेस्ट जाती है, उसके डेल्टा को याद रखना कि वो डेल्टा किधर बना रही है, वो डेल्टा किधर बना रही है। मतलब अगर ईस्ट वेस्ट निकालना है ना तो बस ये याद रखना, अंतिम रूप से डेल्टा कहो या उसका मुहाना कहो, मैं ये कहूँगा मुहाना, मुहाना याद रखो, मुहाना, उसका माउथ किधर है, किधर जाके किधर जाती है वो। तो अगर मैं कहूँ ब्रह्मपुत्र का माउथ मतलब किधर जाती है, मुहाना किधर है उसका, ओके। ऐसे तो कंफ्यूज हो जाओगे। सपोज करो गंगा ऐसे आ रही है, गंगा ऐसे आई, ऐसे आई, पचास बार मुड़ने दो ना, उससे क्या फर्क पड़ता है। कभी आप सोचो अच्छा मैं डायरेक्शन निकालता हूं, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये साउथ ईस्ट है, ये ईस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट हो गया, ये साउथ हो गया, ऐसे करते करते लास्ट में पहुँचना तो यही है ना, तो सीधा ही देख लो कहां चली गई भाई, ईस्ट में गई, बात ही खत्म। यहां देखो वो यहां कहां पे आ रही है, ये ईस्ट डायरेक्शन है तो ईस्ट में जा रही है, बस। ठीक है, इतना है ना, इत, इतना भी विश्लेषण मत कर देना नदी का कि वो नदी आपको अपने अंदर है ना, पता चले गंगा नदी का क्वेश्चन ही ले गया, वो नदी आपको अपने, अच्छा आ जाओ, बड़ा ईस्ट वेस्ट कर रहा है, आ जाओ बेटा आ जाओ, है ना, आपको ही तो चाहिए था, मेरे घुमाव में आप पड़ गए, इसका मतलब Naveen Sir से नहीं पढ़े हो। ठीक है। <clears throat> अभी बात करते हैं नर्मदा की। ये है नर्मदा, ये नर्मदा है, ये नर्मदा है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, और ये खंबात की खाड़ी है। ये वाली जो खाड़ी है ना बेटा, खंबात की खाड़ी है, गल्फ ऑफ खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी में गिरती है ये, खंबात की खाड़ी है। ओके, तो ये खंबात की खाड़ी में, और सबसे बड़ी बात एक रिफ्ट वैली से होकर गुजरती है, रिफ्ट वैली भ्रंश घाटी से होकर बहती है ये रिफ्ट वैली, भ्रंश घाटी से, नर्मदा और तापी दोनों भ्रंश घाटी से होकर बहती है।
तो बात करते हैं इसकी। अभी ये देख रहे हो ना, अभी कितने आसान हो गए, पेन गंगा, हीराकुंड, महानदी, नागार्जुन, ये कोयना, एक लिख के क्या बता रहे हो? अरे भाई तुम कोयना बता रहे हो ना, हम पचास बता देंगे। हम कोयना नहीं बताएंगे, हम वरना भी बताएंगे, हम कोयना भी बताएंगे, हम वरना भी बताएंगे, हम पंचगंगा, दूध गंगा सब बता देंगे। हम हम घाट प्रभा, माल प्रभा, तुंगभद्रा, पचास नाम बता देंगे। इधर भीमसेना है भाई तुम्हारी, है ना, इधर हम मूसी है, इधर मुनेरू है। क्या पूछना चाहते हो? ये देखो, ये नर्मदा है, ये सरकारी मैप है बेटा, सरकारी, यानी कि आपको गवर्नमेंट वेबसाइट पे ये कुछ ऐसा मैप मिलने वाला है। यहां मैं कुछ दिखाना चाहता हूं आपको, रुक जाओ। ये लो, यहां पे देखो एक डैम है बेटा, डैम है Bargi dam, Bargi, B A R G I, Bargi dam. ये न्यूज़पेपर में रहते हैं ना अक्सर चर्चा में, ये बारगी है। इधर देखो ओमकारेश्वर है, ओमकारेश्वर, ओमकारेश्वर, ओके। और यही है इंदिरा सागर, इंदिरा सागर, ये तो दिखाई देता हूं मैं आपको एक बार, इंदिरा सागर याद रखो, अच्छा मैप है ये, ठीक है। इसके बाद यहां पे देखो सरदार सरोवर, सरदार सरोवर, सरदार सरोवर, सरदार सरोवर, और यहीं पे एक है जोरबट, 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 याद रहेगा आपको, जोरबट, सरदार सरोवर, ओमकारेश्वर, इंदिरा सागर, बारगी। ये बारगी और ओमकारेश्वर, इसमें हम कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए मैंने ये दिखा दिया। ये बारगी और पूछ लेगा, कुछ नहीं पता, एक तरफ UPSC तीन चार रिवर दे देगा, एक नर्मदा दे देगा, एक गोदावरी दे देगा, एक कृष्णा दे देगा, सामने उनके ऊपर कोई डैम वैम पूछेगा, परियोजना पूछेगा, पूछेगा आपसे कौन सही सुमेलित है, कौन गलत सुमेलित है, तो आपको ये याद रह जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, ठीक है, शानदार।
अभी यहां पे अब मेरा रोल शुरू होता है। मेरा रोल कैसे शुरू होगा? मेरा रोल शुरू होगा ऐसे, आ जाओ। ये नर्मदा है, नर्मदा खंबात की खाड़ी में गिरती है, खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी में गिर रही है आपकी, ठीक है। और निकलेगी कहां से? अमरकंटक, अमरकंटक, अमरकंटक चलती है। वेस्ट फ्लोइंग रिवर है हमारी नर्मदा, ये नर्मदा है। अब इस पे हमें इसकी सहायक नदियां थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन मैं आपको याद करा दूंगा, है ना, मैं आपको याद करा दूंगा। हिरन, H I R A N, Hiran, Kolar, Hiran, Kolar, okay. उसके बाद Barna, Barna, B A R N A, और एक है ओरसांग, ओरसांग। हिरन, कोलार, बरना, ओरसांग। फिर है गई, इधर से आएगी गई। उसके बाद है कुंडी, फिर है छोटा तवा, छोटा तवा, फिर है भुरनेर, भुरनेर और बंजार, एक है बंजार, बंजार और एक है भुरनेर, भुरनेर। अब मुझे आप ये बता दो, आपसे एक प्रश्न है, यहां पे मैं प्रश्न पूछता हूं कि जो कोलार है, कोलार, जो कोलार नदी है वो नर्मदा की दाएं हाथ की सहायक नदी है या बाएं हाथ की? कौन बच्चा जवाब देगा मुझे? समझ जाना बेटा, समझ जाना। कोलार राइट, इधर से बेटा देखो है ना, ओरिजिन इधर से जा रही है, उधर जा रही है। मेरा लेफ्ट नर्मदा का लेफ्ट, मेरा राइट नर्मदा, तो मेरा राइट क्या है ऊपर, और मेरा लेफ्ट क्या है नीचे।
बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस है यार, शानदार, लाजवाब, उम्दा। कितनी तारीफ करूं मैं आपकी, है ना, कितनी तारीफ करूं। एक दिन तो बस मैं सुबह से लेकर शाम तक आपकी तारीफ करूंगा, जिस दिन आप ias बन जाओगे, उससे पहले नहीं, उससे पहले नहीं। उस दिन सुबह से लेकर शाम तक आपकी तारीफ करूंगा। बच्चे सोचे अच्छा पहले ही आ जाएगा वो दिन, पहले तो नहीं आएगा, पहले तो नहीं आएगा। पहले तारीफ लायक काम तो करो, तारीफ लायक काम करोगे तभी मैं आपका गुणगान करूंगा। अब याद कैसे रखे भाई, ये ये एच हो गया हमारा, ये के हो गया, ये हमारा बी हो गया और ये ओ हो गया, ठीक है। ये जी हो गया, गई, कुंडी, है ना, और ये छोटा तवा को याद रखेंगे सी, और बंजार को याद रखेंगे बी, और भुरनेर को याद रखेंगे बी। तो ये क्या हो गया भाई, इसको कैसे याद करूं अब मैं? मेरे पास एक रास्ता है, हाँ भाई, छोटा सा रास्ता है। वो छोटा सा रास्ता क्या है सुनो, ये क्या है, एच बी ओ के है ना, एच बी ओ के है। यहां लिख देता हूं एच बी ओ, काले रंग से लिखेंगे ना, कभी काले रंग से लिखने का मन कर रहा है। H B O, H B O K, और नीचे याद रखेंगे बी बी सी और जी के। गांव में नहीं कहता एचबीओ चैनल याद है ना, एचबीओ, एचबीओ चैनल याद है ना, हॉलीवुड की मूवीज आती है। तो भाई एचबीओ को क्यों देख रहे हो, आपकी उम्र तो बीबीसी देखने की है। एचबीओ से क्या मिलेगा? बीबीसी से जीके मिलेगा। बीबीसी न्यूज चैनल, वो वो जीके जनरल नॉलेज बढ़ेगी। एचबीओ देखने से क्या मिलेगा? ठीक है, तो एचबीओ से हिरन, हिरन हो गया ना, बरना और सांग कोलार। बीबीसी में बंजार, भुरनेर, छोटा तवा, गई और कुंडी। कैसा लगा? याद हो गया ना एक बार? तो हिरन, कोलार, बरना और सांग, हिरन, कोलार, बरना और सांग, गई, कुंडी, छोटा तवा, बंजार, भुरनेर।
मस्त लगा है, मजा आ गया है ना, गजब। नेक्स्ट चलते हैं, अभी ये आपकी नर्मदा हो गई, अभी बात करते हैं तापी की। तापी, ओ तापी, ओ तापी, तापी, तापी रे, कैसे याद करेंगे बताओ, कैसे याद करेंगे तापी को? पहले तापी के दर्शन करा देते हैं आपको। तापी, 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 ये लीजिए तापी। यहां कुछ है क्या, देख के आते हैं। यहां कुछ नहीं है, है ना, ऐसा कुछ नहीं है। यहां कुछ है दिखाने लायक, यहां कुछ है दिखाने लायक। ये लो, ये लो, ये लो। यहां पे दो डैम है, क्योंकि जिस दिन मैं सेम डैम की क्लास कराऊंगा ना बेटा, आपको बहुत ज्यादा हेक्टिक हो जाएगा। उस दिन नर्मदा के भी करा, सारे कराऊंगा, तो एक दो आज करा देता हूं साथ के साथ, इंपॉर्टेंट है। ये है उकाई, उकाई, उकाई डैम, उकाई, उकाई। और ये है काकरापारा बैराज, काकरापारा बैराज। ठीक है, बैराज बेटा पानी को रोकने के लिए ना, पानी को अगर आप रोकने के लिए बना रहे हो ना, वो बैराज है ना। अभी आप आगे देखिए, अभी आगे की कहानी देखिए। 360 कर लीजिए बेटा पिक्चर क्वालिटी आप अपनी 360 कर लीजिए। ये आ जाओ, तापी की बात कर रहे हैं हम, तापी, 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 ओके, तापी, तापी, ये लीजिए।
तापी की बात करते हैं, कहां से निकलती है तापी? कौन बच्चा बताएगा निकलती कहां से, इसका ओरिजिन क्या है? तापी का ओरिजिन क्या है? तापी, ये तापी आ रही है, ये भी आपकी खंबात की खाड़ी गई है ना, खंबात वेस्ट फ्लोइंग रिवर है आपकी, ये भी खंबात की खाड़ी में गई, गल्फ ऑफ खंबात। ओरिजिन क्या है? बैतूल। यस, कहां से आए हो यार आप इतने होशियार? बैतूल। ये तापी चल रही है आपकी, तापी, तापी हॉट है ना, तापी, जैसे ताप से याद रखना तापी। अब कैसे याद रखेंगे इसको? इसकी सहायक नदी है गोमई, गोमई। नर्मदा की थी गई, ये है गोमई, ठीक है। उसके बाद अरुणावती, अरुणावती, अरुणावती है, अरुणावती। एक है अनेर, अनेर, गोमई, अरुणावती, अनेर और सुकी, सुकी, सुकी। गोमई, अरुणावती, अनेर और सुकी। थोड़ा डिफरेंट नेम है ये, आपने सुने नहीं होंगे, मैपिंग में भी यूजुअली किसी मैप में आपको देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन क्या करें, मेरा काम तो आपको पढ़ाने का है, मैं पढ़ाऊंगा आपको। यहां पे आ गई अमरावती, ये लो, जैसे टॉन्स, टॉन्स गंगा की भी सहायक नदी थी और टॉन्स यमुना की भी सहायक नदी थी। एक अमरावती तापी की सहायक नदी है और दूसरी अमरावती किसकी सहायक नदी है बताओ, कौन बताएगा मुझे? दूसरे वाली जो हमने अमरावती पढ़ी थी वो किसकी सहायक नदी थी, कौन बताएगा मुझे? दूसरी अमरावती किसकी थी? कावेरी। क्या बात है, कावेरी, कावेरी, यस, ग्रेट, ठीक है। अमरावती, पंजरा, पंजरा, बोरी, गिरना, गिरना, नालगंगा, नालगंगा, नालगंगा और पूर्णा। ये लो पूर्णा, ये भी पूर्णा एक और थी और ये भी अमरावती कहीं और भी थी। इसको बताओ बेटा ये कहां थी? एक और पूर्णा थी हमारे पास, एक और पूर्णा थी, एक और अमरावती थी, एक और अमरावती, ए, एक और पूर्णा।
Purna, Godavari, well done, well done, well done. ठीक है, अब इसको कैसे याद करें? याद करना कठिन हो गया भाई, याद करना कठिन हो गया। इसको कैसे याद करें? बरखुदार, इसको याद करना पड़ेगा, याद तो करना पड़ेगा, कुछ भी कहो UPSC तो पूछने से नहीं छोड़ने वाला। अभी इसको ऐसे याद रखने वाले हैं, ताप है, ताप, हीट है। अगर आपको साग बनाना हो, साग मैंने कैसे याद किया, हालांकि थोड़ा फनी है लेकिन मैं क्या करूं मेरे भाई, मुझे बताना तो पड़ेगा। मैंने कैसे याद किया, साग, साग को तपाओगे, है ना, साग को तपाओगे तभी तो साग बनेगा, या सीधे पत्ते खा जाओगे। तो सूकी, अनेर, अरुणावती और गोमई। ठीक है, तो गैस पर है ना, ताप देना पड़ेगा ना, इसको ताप देना पड़ेगा, इसको ताप देना पड़ेगा, तापी पे ताप देना पड़ेगा तो साग पकेगा। ठीक है, ये तो हो गया। अब साग खाओगे तो पान खाने की जरूरत पड़ेगी नहीं, लेकिन आप कह रहे मेरा एक पान से काम नहीं चलेगा, तो भाई पान की बोरी खा लो। अगर पान की बोरी खा ली तो बेहोशी से आप गिर सकते हो। कहां गिर सकते हो? आपके कहां पे? नालगंगा में गिर सकते हो। ठीक है, और हो सकता है पूरे के पूरे गिर जाओ, फिर कोई अमरावती आपको बचाने के लिए नहीं आएगी। ठीक है, याद रह गया। ऐसे बेटा कुछ फनी भी होना चाहिए। शिक्षा को जब तक एंजॉय नहीं करोगे ना, नॉलेज को एंजॉय नहीं करोगे तो आपको बोझ लगेगा। अभी देखो, ये खुद सोचो, ये कितने नाम आपके लिए कितने भारी नाम थे, गोमई, अरुणावती, अनेर, सूखी, उसके बाद अमरावती, पंजरा, बोरी, गिरना, नालगंगा, पूर्णा। कैसे याद करोगे? ऐसे याद कर लो। साग खाया, अभी पान खाना है, एक से काम नहीं चला तो भाई बोरी खा लो, खाओगे तो गिर भी सकते हो, नशा हो सकता है। कहां गिरोगे? नालगंगा में पूरे डूबेंगे, आधे पूरे भी डूब सकते हो। कोई बचाने आएगा? बहुत दूर है भाई, ये बचाने नहीं आएगा। ठीक है। एक बच्चा कह रहा सर साग खा के पान खा के गिरना मत। कैसे भी कर लो, आपको याद रखना है, बस मुद्दा याद रखने का है। कैसे भी, ये मैंने बना दिया, इंस्टेंट बनाया है, आप भी कुछ भी बना सकते हो, है ना। आप ऐसे भी लेके आ कर सकते हो। सुनो एक और, जैसे कोई अमरावती है, वो पिंजरे की बोरी लेके आई, बहुत सारे पिंजरे उनकी एक बोरी लेके आई। अब इतनी सारी बोरी थी तो वो गिर गई। कहां पे गिर गई? नालगंगा में। कुछ बचे या डूब गए? नहीं, पूरे के पूरे चले गए। देखो इंस्टेंट, इंस्टेंट एक और बन गया बेटा। कोई अमरावती है, वो पिंजरे की बोरी लेके आई, अब वो इतनी बड़ी बोरी थी वो गिर गई। कहां पे गिरी? नालगंगा में। कुछ बचा या नहीं बचा? नहीं, सब कुछ चला गया, पूरा चला गया। ठीक है, कैसे भी याद कर लो, ये इसको एंटरटेनमेंट बना दो पढ़ाई को, है ना। अभी दरअसल दिक्कत क्या हो गई ना, हमारी परिभाषा बदल गई है, मनोरंजन की परिभाषा बदल दी हमने। मनोरंजन का मतलब जब तक कुछ हम देखेंगे नहीं, मूवी के अंदर हमने मनोरंजन को सोच लिया कि मनोरंजन का मतलब मूवी, गाना, ये भी मनोरंजन है जो मन को रंजित कर दे। ठीक है, उसके बाद चलते हैं, अब आई माही, माही और साबरमती। ये, ये भी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। जैसे माही है, माही कहां से निकलती है कोई बताएगा? विंध्याचल में, विंध्यन रेंज में ये माही है, विंध्यन रेंज से निकलती है, विंध्यन से मेहद झील, विंध्यन श्रेणी मेहद से, मेहद से निकलती है। और इसकी खास खूबी क्या है, ये आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, दो बार, दो बार कट करती है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट करती है माही। और ये भी कहां जाती है, ये भी जाती है खंबात की खाड़ी में, ये भी जाती है खंबात की खाड़ी में। फिर आई साबरमती। साबरमती की उत्पत्ति आपके अरावली में, अरावली में है ये भी साबरमती, ये भी वेस्ट फ्लोइंग है। ये भी कहां जा रही है, खंबात, खंबात की खाड़ी, ये भी वहीं जाती है साबरमती। अरावली, ये अरावली से है, इसकी, इसकी विंध्यन क्षेत्र में है, इसकी अरावली में। डन। बताओ मुझे क्या चल रहा है बेटा। ये मैराथन क्लास है, ऐसे ही चलती है, तीन चार घंटे चलती है। मैराथन का मतलब ही, मैराथन तीन घंटे तो कम से कम होगा। वेस्ट फ्लोइंग ईस्ट फ्लोइंग पे क्वेश्चन पूछता है। अभी मैं आपको कुछ और दिखाने वाला हूं। एक और आपकी लूनी रिवर है, लूनी, लूनी आएगी, कहां है लूनी, ये रही लूनी, लूनी आई है ये। लेकिन लूनी की खास खूबी है ये कच्छ के रण में जाती है ना, कच्छ के रण में, वहीं कच्छ के रण में, ये समुद्र तक नहीं पहुंचती, कच्छ के रण में लूनी। और लूनी निकलती कहां से है, ये भी अरावली से निकलती है, अरावली, अरावली जाती कहां पे है, कच्छ के रण में। फिर सतरंजी और भादर है ना, ये आपका ऐसे है ना, तो भादर और सतरंजी ये आपकी गुजरात में है, ये भी वेस्ट की है, वेस्ट वाली रिवर है भादर और सतरंजी। बच्चे कह रहे हैं सर बस गुरुजी, अरे बस कहां है, अभी नहीं पकड़वाऊंगा मैं बस, बस पकड़वाने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। थक गए क्या आप? तो भादर देखो, ये अन्य पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। अन्य कौन सी? देखो नर्मदा देखी हमने, तापी देखी हमने, साबरमती हमने देखी, माही देखी, साबरमती देखी, उसके बाद हमने लूणी देखी, हमने भादर सतरंजी देखी, इसके बाद क्या करना है बैतरना, बेड़ती है ना, सारावती, ये बैतरना, बेड़ती, सारावती, ये सब पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं, सब की सब पश्चिम की ओर, पश्चिम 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 पश्चिम। इनके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे। फिर और भी है केरल की, चलते केरल की भी कुछ नदियां हैं। देखो ये देखो केरल, भरत पूजा, ये वेस्ट फ्लोइंग है, भारत पूजा। उसके बाद ये देखो पेरियार, पेरियार ये भी वेस्ट फ्लोइंग है। ये देखो पंबा, पंबा, ये देखो पंबा, ये केरल की वो नदियां है जो वेस्ट फ्लोइंग है। तो भरत पूजा तो केरल की, ये जो भरत पूजा है केरल की सबसे बड़ी नदी है, केरल की सबसे बड़ी नदी, सबसे बड़ी नदी है। ओके, और ये जो आपकी पेरियार है ये दूसरी सबसे बड़ी है, दूसरी सबसे बड़ी, लेकिन सबसे लंबी है, सबसे लंबी। केरल की सबसे लंबी नदी पेरियार, याद रखना, सबसे लंबी है लेकिन दूसरी सबसे बड़ी है। केरल की सबसे बड़ी नदी है ना, वॉल्यूम, वाटर का वॉल्यूम, उसका अपवाह क्षेत्र को देख रहे हैं कितना पानी है, उस हिसाब से आपकी भरत पूजा है, लंबाई के हिसाब से पेरियार है। और ये पंबा है, ये पंबा, पंबा ये अन्नामलाई से निकल रही है, कोई दिक्कत नहीं, सब की सब ये अन्नामलाई से ही निकल रही है। ये जो तीनों रिवर है ना, ये तीनों की तीनों रिवर आपकी अन्नामलाई से है, अन्ना मलाई, सब की सब आपकी अन्नामलाई से है। ये ईस्ट फ्लोइंग भी है, ईस्ट फ्लोइंग पूर्व की ओर बहने वाली। देखो पूर्व की ओर बहने वाली हमने बड़ी बड़ी तो देख ली, महानदी देख ली हमने, हमने गोदावरी देख ली, हमने कृष्णा देख ली, हमने कावेरी देख ली, लेकिन UPSC पूर्व की ओर बहने वाली कुछ इंडिपेंडेंट रिवर भी पूछ सकता है, स्वतंत्र, ये किसी की सहायक है ना, ये किसी की सहायक नदी नहीं है, अपनी मर्जी से चलती है ये, ये कुछ इंडिपेंडेंट रिवर है। इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट रिवर का मतलब क्या है? इंडिपेंडेंट रिवर का मतलब है, ये देखिए, इंडिपेंडेंट का मतलब है ये ये लो, इंडिपेंडेंट का कोई लेना देना नहीं किसी से। सबसे पहले कसाई, अरे भाई ये कसाई रिवर है, कसाई, अब मैं क्या करूं, इसका नाम कसाई है तो मेरे हाथ में कुछ है, ठीक है। उसके बाद स्वर्ण रेखा, याद रखना ये स्वर्ण रेखा है। एक मैंने बताई थी स्वर्णवती, ये है स्वर्ण रेखा। किसमें? इसका वित्त वैतरणी, वैतरणी। उसके बाद ब्राह्मणी, ब्राह्मणी। ओके, कसाई, स्वर्ण रेखा, वैतरणी, ब्राह्मणी। उसके बाद महानदी, महानदी, ऋषिकुल्या, ऋषिकुल्या, वंशधारा, वंशधारा। और इस इसके बाद फिर वही आ गई आपकी, ये गोदावरी आ रही थी आपकी, है ना, फिर आपकी ये कृष्णा आ रही थी, फिर ये कावेरी आ रही थी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। लेकिन ये सब इंडिपेंडेंट है, किसी की सहायक नदी नहीं है, अपनी मर्जी से निकलती है और जहां जाना है जाएगी। ओके, यहां पे फिर इंडिपेंडेंट रिवर पे आपको मिलेगी Penneru river, pen Penneru river, Penneru, Penneru. एक मिलेगी आपको पलार, पलार मिलेगी आपको, पलार। और एक इंडिपेंडेंट रिवर मिलेगी आपको वेगई, है ना। ये गोदावरी, ये जो कावेरी है ना बेटा, थोड़ा बीच में आएगी ये, इसको गोदा कावेरी को यहां से हटा देते हैं, ये लो, पेन्नेरू, पलार, वेगई। ये वेगई निकलती है वरुषनाद की पहाड़ियां। पिछली क्लास में आपको याद होगा मैराथन में मैंने वरुषनाद हिल्स कराई थी आपको, वरुषनाद हिल। तो ये पूर्वी तट पर, पूर्वी तट पर बहने वाली इंडिपेंडेंट रिवर है, किसी की सहायक नदी नहीं है। ये ना तो गोदावरी की सहायक है, ना ये कृष्णा की सहायक है, ना ये कावेरी की सहायक है, ये अपनी मर्जी से इंडिपेंडेंट जा रही है। तो सबसे ऊपर है कसाई, कसाई, स्वर्ण रेखा, वैतरणी, ब्राह्मणी, महानदी, ऋषिकुल्या, वंशधारा। अब याद कैसे करूं सर, आपने तो क्या बता दिया ये। तो चलो सबसे ऊपर रखते हैं कसाई को, है ना, ये इंडिपेंडेंट है भाई साहब, बिल्कुल इनका किसी से कोई लेना देना नहीं है। फिर उसके बाद है स्वर्ण। स्वर्ण हमारे पास स्वर्ण है, सोना, बांट दो, किसमें? वितरण कर दो, वैतरणी। किसमें? ब्राह्मणी, ब्राह्मणी को दे दो। तो स्वर्ण का वितरण करके ब्राह्मणी को दे दो।
वो ब्राह्मणी उनको कहां ले जाएगी? महानदी में। वहां क्या होगा? ऋषि के, ऋषि के कुल है और वही वंश है। कुल और वंश याद रखना, कुल वंश एक ही जैसा होता है ना, तो ऋषि कुल और वंश इंडिपेंडेंट है। तो कसाई स्वर्ण का वितरण ब्राह्मणी कहां? महानदी। क्या करेंगे? ऋषिकुल और वंशधारा। ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा। पंद्रह दिन में तो एक बार पढ़ना पड़ेगा, है ना, रिवीजन के लिए। तभी तो मैं बोलता हूं ये मैपिंग के सेशंस ऐसे है जब आप चाय पी रहे हो, आप कॉफी पी रहे हो, आप खाना खा रहे हो, छत पे घूम रहे हो, तो हाथ में चार पांच पन्ने लेके यार पलट दो, पलट दो ऐसे, अच्छे अच्छा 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 अच्छा। किसी से फोन पे बात करने से ज्यादा अच्छा है ये पन्ने लेके छत पे घूम। Okay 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 okay, sir ने बताया था ये आ, कसाई है और उसके बाद स्वर्ण है, वितरण है, ब्राह्मणी है, महानदी है, ऋषिकुल्या है, वंशधारा है। ओके ठीक है सर, याद आया मुझे। और उसके बाद आपने बताया था पेन्नौरी बताया था, पलार बताया था, वेगई बताया था। ओके इधर भी हो गया। इधर वाला सर ने क्या बताया था? छत पे घूम रहे हो, छत पे घूमते घूमते वेस्ट वाली, ओके लूनी भी थी लेकिन वो तो कच्छ के रण में थी। साबरमती, हाँ वो वो जारी थी खंबात की खाड़ी में। ओके माही, ओ वो भी खंबात की खाड़ी में है। नर्मदा, तापी, खंबात की खाड़ी, वेल डन। चलो इंडिपेंडेंट कुछ और देखते हैं। भादर, सतरंजी, इधर वैतरणी है, इधर बैतरना है। बेड़ती, सारावती, फिर केरल की आगी, भरत पूजा, पेरियार, पेम्बा। अच्छा भरत पूजा तो सबसे बड़ी है। अरे सबसे बड़ी है तो सबसे लंबी कौन सी है? पेरियार है। ऐसे हवा में उड़ा दो, एंजॉय करो इसको, इस नॉलेज को एंजॉय करो। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो ये रिवर वाटर डिस्प्यूट्स है कृष्णा नदी का किनके बीच में? गोदावरी, नर्मदा, कावेरी। ओके, और ये महादाई रिवर, वंशधारा रिवर, वंशधारा जो मैंने आपको बताई, देखो आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, ये मैं आपको लिस्ट दे दूंगा, आप याद कर लेना है ना इस लिस्ट को, इसमें कोई ऐसा कुछ नहीं है। वाटरफॉल्स है, ये नेक्स्ट session में देख लेंगे हम बेटा, वाटरफॉल एक ही session है। सी सेट को जरूर देखें। कॉम्प्रीहेंशन, जो बच्चा यूपीएससी पीटी 2000 पास करना चाहता है, याद रखना वो मेरी इन क्लासेस के बिना जो बच्चा UPSC पीटी 2022 को पास करना चाहता है, मेरी इन क्लासेस के बिना बेटा आपका वो सफर हो सकता है अधूरा ना रह जाए, इस बात को आप ध्यान रखना। ओके, आपका ये सफर यहीं से होके जाएगा। UPSC पीटी 2022, चाहे जीएस की बात हो चाहे सी सेट की हो, मुझसे होके रास्ता गुजरेगा आपकी सफलता का 2022 में, बात ध्यान रखना। तो ये session चल रहे हैं हमारे स्पेशल क्लास पे चलते हैं, लेकिन याद रखना स्पेशल क्लास unacademy की एप्लीकेशन पे चलते हैं, यूट्यूब पे नहीं होते, unacademy App पर चलते हैं ये हमारे सेशंस। तो आप इनको ज्वाइन कीजिए। सवा पांच बजे क्लास चलती है मंडे से वेंसडे। उसके साथ इवनिंग में आज सवा पांच बजे हमारा भूगोल का महादंगल होगा। एमसीक्यू सिम सेम रिवर्स के ऊपर ही सारे एमसीक्यू है आज। आज जो हमने पढ़ा है सबका रिवीजन हो जाएगा। सवा पांच बजे वाली क्लास में आ जाना, स्पेशल क्लास है, ये भी unacademy की ऐप पर चलेगी। मेरे टेलीग्राम चैनल unacademy underscore Naveen Tanwar, उस पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और मेरी जंग सी सेट ये चल ही रहा है, जिसका भी ज्योग्राफी ऑप्शनल है और हिंदी माध्यम है, आ जाना, उन सबको जवाब दे देंगे जो ये बोलते हैं हिंदी माध्यम के लिए ज्योग्राफी नहीं है। अभी देखना, आने दो बच्चों को, मेंस लिखने दो हिंदी माध्यम से, मेरे वाले बच्चों को, आपको समझ में आएगा। एथिक्स जीएस पेपर फोर कंप्लीट है, आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो NAVEEN1 कोड लगा सकते हो। अभी 22% प्लस 10% का डिस्काउंट चल रहा है मेरे कोड के साथ, काफी सस्ता है। आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये सारी क्लासेस है, फ्री क्लासेस है। देखो 9 फरवरी से नए बैच शुरू हो रहे हैं। और आज का ये session पसंद आया तो लाइक शेयर करना। अभी 10 मिनट के अंदर ही, ओ दो नेक्स्ट थ्री मिनट, 10 मिनट भी नहीं है, अगले 3 मिनट के अंदर ओपन हाउस session है हमारा। ओपन हाउस किस पे? क्या UPSC की तैयारी के दौरान हमारे पास कोई प्लान बी होना चाहिए? अगर UPSC में ना हुआ तो क्या करेंगे? तो ये होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इस पे सोचना चाहिए। इसी पे session है मेरा, दो मिनट के अंदर आ जाओ स्पेशल क्लास पे, लिंक फटाफट शेयर कर रहा हूं मैं। एप्लीकेशन पे मिलेगा, स्पेशल क्लास नहीं, unacademy की लर्नर ऐप पे मिलेगा ओपन हाउस session. ध्यान रखना बच्चा, और सवा पांच बजे मिलेंगे भूगोल के महादंगल में। Bye bye, take care.